Hello friends, welcome to Online Study Kingdom. दोस्तों, जैसा कि UPSSSC PET का जो एग्ज़ाम है वह सैटरडे और संडे को होना है, तो आशा करते हैं आप लोगों की तैयारी अच्छे से चल रही होगी, क्योंकि पेट का पेपर है, ज़्यादा आपको टेंशन नहीं लेना है। जो भी पढ़े हैं आप अभी तक, आप उन्हीं चीज़ों को रिवाइज कीजिए अच्छे से, क्योंकि पेट का पेपर है, ज़्यादा टफ पेपर नहीं आना है, पेपर बहुत ईजी आने हैं। बस आपको अपने हिसाब से अपने को मैनेज करना होगा। जो भी जितना भी कराया गया यदि उसने आपने कवर कर लिए होंगे अच्छे से जी के जी एस हिंदी के, तो आप 80 प्लस स्कोर करके आएंगे एग्जाम में। तो आज की इस वीडियो से यहाँ पर हम लोग जो कवर करेंगे वो PET Revision Booster के नाम से होगा, जहाँ पर टू द पॉइंट हम लोग केवल रिवीजन की पर्पज़ से कवर करेंगे। तो जिनको रिवीजन करना है टू द पॉइंट, इस वीडियो को लेकर शुरू से लेकर के लास्ट तक देखेंगे और भारतीय इतिहास प्लस भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करेंगे। सिलेबस वाइज जो भी दिया गया है टॉपिक, तो आइए हम देखते हैं पहले सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित तथ्यों को। सिंधु घाटी सभ्यता संबंधित किससे है? आदि ऐतिहासिक युग से संबंधित है। हड़प्पा संस्कृति की उत्तरी सीमा का जो निर्धारण करता है वो मांडा करता है। दक्षिणी सीमा जो है वो दैमाबाद महाराष्ट्र है और पश्चिमी सीमा सुतकांगेडोर बलूचिस्तान पाकिस्तान का है। तो मांडा जम्मू कश्मीर, दैमाबाद महाराष्ट्र है, सुतकांगेडोर है। और पूर्वी जो सीमा है आपकी वह आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश का है। तो आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश मेरठ का होगा। दैमाबाद महाराष्ट्र दक्षिणी सीमा है, उत्तरी सीमा मांडा हो जाएगा और जो पश्चिमी सीमा है वह सुतकांगडोर है बलूचिस्तान पाकिस्तान का। सिंधु घाटी सभ्यता का वह स्थान जो अब पाकिस्तान में स्थित है हड़प्पा है। सिंधु सभ्यता के महान स्नानागार जो प्राप्त हुए हैं मोहनजोदड़ो से प्राप्त हुए हैं। सिंधु घाटी सभ्यता के विकसित अवस्था में वह स्थल जहां से घरों में कुओं के अवशेष मिले हैं मोहनजोदड़ो है। सिंधु घाटी सभ्यता का जो पत्तन नगर है लोथल गुजरात का भोगवा नदी पर स्थित। मृणपट्टिका पर उत्कीर्ण सिंहयुक्त देवता की जो कृति प्राप्त हुई है वह लोथल गुजरात से। हाथी के दांत का पैमाना हड़प्पी संदर्भ जो मिला है तो ये भी लोथल से मिला है। हड़प्पा का उत्खनन करने वाला प्रथम पुरातत्वविद जो इसके महत्व को समझ पाया वह था सर जॉन मार्शल। सिंधु घाटी सभ्यता का सर्वप्रथम सिंधु सभ्यता का जो शब्द है इसका सबसे पहले जो प्रयोग किया वह सर जॉन मार्शल के द्वारा। सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित केंद्र उत्तर प्रदेश में जो स्थित है वह आलमगीरपुर और हुलास है। हड़प्पा सभ्यता स्थल लोथल गुजरात में स्थित है। हड़प्पा संस्कृति के संदर्भ में शैलकृत स्थापत्य के जो प्रमाण मिले हैं वह धौलावीरा गुजरात से।
एक जुते हुए खेत की खोज कहाँ से की गई है? तो कालीबंगा, राजस्थान से। भारत का सबसे बड़ा हड़प्पन स्थल कौन सा है? भारत का। वैसे सिंधु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल मोहनजोदड़ो, लेकिन भारत का पूछा जाता है तो राखीगढ़ी हरियाणा का। मनका बनाने का कारखाना जो प्राप्त हुआ वो चन्हूदड़ो से। भारत में कपास की खेती का सबसे जो पहला साक्ष्य प्राप्त होता है वह कहाँ से? तो मेहरगढ़ से। कपास की खेती का साक्ष्य सबसे पहले मेहरगढ़ स्थल से। हड़प्पा का वह स्थान जहाँ पर मिट्टी की हल्की आकृति मिली है, बनावली है। हड़प्पा स्थान जहाँ से सौ पेटिका ताबूत के जो प्रमाण मिले हैं वो हड़प्पा से मिले हैं। भारत में स्वतंत्रता के बाद सर्वाधिक संख्या में हड़प्पन स्थलों की जो खोज हुई वह गुजरात में हुई है। आइए सैंधव सभ्यता के प्रमुख स्थल, नदी उत्खनन करता हूँ, वर्तमान लोकेशन यहाँ पर देखते हैं। तो हड़प्पा, हड़प्पा कहाँ पर स्थित, किस नदी, तो याद रखिएगा हड़प्पा रावी नदी संबंधित स्थिति पाकिस्तान की पंजाब प्रांत का साहिवाल जिला है। तो बस इतना समझो, हड़प्पा जो है रावी नदी पर पाकिस्तान। उत्खननकर्ता दयाराम साहनी 1921 में, प्लस माधव स्वरूप वत्स 1926 और व्हीलर 1946। मोहनजोदड़ो, मोहनजोदड़ो किस नदी के किनारे स्थित? तो याद रखिएगा सिंधु, पाकिस्तान, लरकाना जिला। मोहनजोदड़ो की खुदाई राखलदास बनर्जी ने 1922 में। चन्हूदड़ो, चन्हूदड़ो भी सिंधु नदी के किनारे, तो यह सिंध प्रांत पाकिस्तान में होगा और मैके के द्वारा 1925 में। कालीबंगन, तो कालीबंगन जो है घग्गर नदी के किनारे स्थित होगा, राजस्थान राज्य स्थित, याद रखिएगा। अमलानंद घोष इसके उत्खनन करता रहे हैं। उन्नीस सौ इक्यावन कोट दीजी, तो कोट दीजी यह सिंधु नदी के किनारे, सिंध प्रांत का खैरपुर स्थान, फजल अहमद के द्वारा इसका उत्खनन कराया गया। रंगपुर, तो रंगपुर ये गुजरात का है और ये किस नदी के किनारे स्थित, याद रखिएगा मदर। तो आपको जो याद रखना है स्थल, स्थल जो है किस नदी के किनारे स्थित होगा और उसका लोकेशन, और साथ ही साथ कुछ खोजकर्ता उत्खननकर्ता को याद रखना है, इतना ही ध्यान देना है आपको। मिलान करने को आपको एग्जाम में आ जाता है। रोपड़, तो रोपड़ सतलज नदी के पंजाब होगा लोकेशन, यज्ञदत्त शर्मा। लोथल, लोथल भोगवा है, तो लोथल आप जानते हो सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर है, गुजरात में स्थित होगा, रंगनाथ राव की उत्खनन करता है। आलमगीरपुर उत्तर प्रदेश का जो कि हिंडन नदी पर लोकेटेड होगा, तो मेरठ उत्तर प्रदेश है, सबसे पूर्वी छोर है हड़प्पा स्थल का, यज्ञदत्त शर्मा के द्वारा इसका उत्खनन खुदाई हुई। सुतकांगेडोर दास्क नदी, कौन सा? दास्क नदी, और ये सुतकांगेडोर आप जानते हो हड़प्पा स्थल का सबसे पश्चिमी छोर है और यह पाकिस्तान के मकराना में समुद्र तट के किनारे स्थित है। नदी याद रखिएगा दास्क। आर एल स्टाइन के द्वारा इसका उत्खनन हुआ। बनावली तो बनावली बनावली रंगोई नदी के किनारे। रंगोई कौन सी नदी? रंगोई। हरियाणा, रविंद्र सिंह बिष्ट है या आर एस बिष्ट। धौलावीरा तो धौलावीरा लूनी नदी, कौन सी नदी है? लूनी नदी, गुजरात, कच्छ, जेपी जोशी के द्वारा। सुतका को तो ये शादी कौर नदी के किनारे स्थित होगा, दक्षिणी बलूचिस्तान होगा और जॉर्ज डेल्स उत्खनन करता रहे। तो इस तरह आप जो महत्वपूर्ण तथ्य रहे कवर किए। अब बढ़ते हैं सिंध वैदिक संस्कृति की ओर। महाभारत ग्रंथ का उपनाम क्या है? शतसाहनी संहिता। महाभारत ग्रंथ का उपनाम क्या होगा? शस्त्र सतसाहस्त्री। क्या होगा दोस्तों? शतशास्त्री संहिता। गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? ऋग्वेद में मिलता है। ऋग्वैदिक धर्म क्या था? तो बहुदेववादी धर्म है। ऋग्वेद काल में जनता जो विश्वास करती थी, बलि एवं कर्मकांड में विश्वास करती थी। गोत्र शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम हुआ है ऋग्वेद में। ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र जो संबंधित हो किसको? तो इंद्र को समर्पित है सर्वाधिक। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो ऋग्वेद है। वह वैदिक ग्रंथ जिसमें वर्ण शब्द का सर्वप्रथम नामोल्लेख मिलता है ऋग्वेद है। ऋग्वेद में उल्लिखित यव शब्द किस कृषि उत्पाद हेतु प्रयुक्त किया गया है? जव है। वह नदी जिसके किनारे ऋग्वेद में उल्लिखित प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध लड़ा गया, जिसको कि दशराग युद्ध के नाम से जानते हो, तो यह परुष्णी नदी के किनारे, जिसका आधुनिक नाम क्या है? रावी नदी। ऋग्वैदिक काल के प्रारंभ में महत्वपूर्ण मूल्यवान संपत्ति जो समझा जाता था वह गाय को, है ना, अघन्या के नाम से। तो वैदिक काल में किस जानवर को अघन्या माना गया है? तो गाय को। वह वैदिक साहित्य जिसमें मोक्ष की चर्चा मिलती है उपनिषद है। वैदिक देवताओं का गुरु माना जाता है बृहस्पति को। तो बस आपको एक ओवरव्यू लेना है, ज़्यादा डिटेल नहीं पढ़ना है पेट के लिए। 2021 का पेपर उठा के देखेंगे तो आपको मालूम चल जाएगा। ठीक है, तो ज़्यादा पीएचडी नहीं करना है आपको, क्योंकि टेंथ लेवल वाले पेट फॉर्म भरते हैं और सबको पेपर देना है। 2021 का पेपर से आपको मालूम चल गया होगा क्या लेवल रहा है। वैदिक देवताओं का जो गुरु माना जाता है वह बृहस्पति को माना जाता है। उत्तर वैदिक काल में आर्य संस्कृत का धुरी जो समझा जाता था कुरु एवं पांचाल को। वैदिक कर्मकांड में होता का जो संबंध है वह ऋग्वेद से। तो वैदिक काल में जो कर्मकांड करने वाले होते थे उनको क्या कहा जाता था? होता। आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित जो नदी है, तो सर्वाधिक वैदिक काल में वैदिक सर्वाधिक जो नदी का वर्णन किया गया है सबसे ज़्यादा नदी वह सिंधु नदी। वह नदी जिसको ऋग्वेद में मातेतमा, देवीतमा, नदीतमा, ये सबसे पवित्र जो नदी है वह सरस्वती नदी है। शुक्ल यजुर्वेद संहिता है शुक्ल यजुर्वेद की संहिता कौन सी है? वाजसनेयी। शतपथ ब्राह्मण में उल्लिखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि कौन थे? ऋषि गौतम राहुगुड़ा थे। शतपथ ब्राह्मण में उल्लिखित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि कौन थे? ऋषि गौतम राहुगण। जिस ग्रंथ में पुरुष मेघ का उल्लेख हुआ है, शतपथ ब्राह्मण है। तो एग्जाम में यदि पूछ लेता है निम्नलिखित में से किस ग्रंथ में पुरुष मेघ का उल्लेख हुआ है, तो आपको शतपथ ब्राह्मण दिखेगा। गोपथ ब्राह्मण संबंधित किससे है? तो ये अथर्ववेद का ब्राह्मण है। आयुर्वेद अर्थात जीवन का विज्ञान का जो उल्लेख सर्वप्रथम मिलता है वह अथर्ववेद में मिलता है। वह उपनिषद जिसमें पहली बार निराशावाद के तत्व दिखाई देते हैं, मैत्रायणी। तो वह उपनिषद कौन सा है? मैत्रायणी उपनिषद है। भारतीय प्रतीक पद उत्कीर्ण सत्यमेव जयतो, तो सत्यमेव जयते कहाँ से लिया गया है? तो किस उपनिषद से? मुंडक उपनिषद है। जिंद अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। जिंद अवेस्ता जो संबंधित है वो किससे? ईरान से संबंधित है। प्राचीन भारत में निशाका that is निष्क से जाने जाते थे, तो स्वर्ण आभूषण। चौदहवीं सदी ईसा पूर्व का एक अभिलेख जिसमें वैदिक संहिताओं का वर्णन है, यह प्राप्त हुआ है, तो यह बोगाज कोई से, तो बोगाज कोई है एशिया माइनर। मनुस्मृति मुख्यतया जो संबंधित वह समाज व्यवस्था से संबंधित है। वह उपनिषद जिसमें आध्यात्मिक ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद प्राप्त होता है, अति महत्वपूर्ण है। तो नचिकेता और यम का जो संवाद वो मिलता है किस उपनिषद में? कठोपनिषद है। ऋग्वेद में वह कौन सी नदी है जिसका उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक, तो वह कुभा नदी है। आर्य, तो आर्य शब्द का जो अर्थ है वो क्या है? श्रेष्ठ से है। कुभा नदी आप पढ़ रहे हो, कुभा आधुनिक नाम आप काबुल पढ़ते हो, ठीक है। अध्वर्यो का अर्थ था यज्ञ करने वाला जो पुरोहित होता था उसको अध्वर्यो कहते। उपनिषद काल के राजा अश्वपति जो शासक थे वो कैकेयी राज्य के शासक थे। भारत का प्रथम विधि निर्माता जो माना जाता है वह मनु को माना जाता है। कवसेय शब्द का प्रयोग जो किया गया है वो रेशम के लिए किया गया है। क्लासिकीय संस्कृत में आर्य शब्द का जो अर्थ है एक उत्तम व्यक्ति से है या श्रेष्ठ वंश से। इतिहास शब्द का उल्लेख जो मिलता है, इतिहास शब्द का जो उल्लेख मिलता है वह अथर्ववेद में मिलता है। आगे बढ़ते हैं, अगला है सिलेबस का टॉपिक बौद्ध धर्म। और बौद्ध धर्म से संबंधित केवल और केवल गौतम बुद्ध की जीवनी और उनसे शिक्षाओं से संबंधित तथ्य ही आपके सिलेबस में पूछा जाना है।
बुद्ध का जो जन्म हुआ था वो कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में। बुद्ध की मृत्यु जहाँ हुई थी वह स्थान अब कहाँ है? उत्तर प्रदेश में है। बुद्ध के जीवन की वह घटना जिसको महाभिनिष्क्रमण के रूप में जाना जाता है, यह है गृह त्याग। तो बुद्ध के जीवन के विशेष के लिए जो प्रतीक रहे हैं, है ना, अगर यहाँ पर मैं बात करूँ गर्भ की, तो गर्भ में थे तो जो प्रतीक रहा गर्भ का याद रखिएगा हाथी। जन्म का प्रतीक बुद्ध का, तो गौतम बुद्ध का जन्म का जो प्रतीक रहा है कमल योम सांड है, कमल योम सांड। गृह त्याग का जो प्रतीक है दोस्त, गृह त्याग, तो गृह त्याग घर के अगर बैठना है तो घोड़े से बैठ के निकल लो चुपचाप, इस तरह याद रखो, घोड़े पे बैठे घोड़ा है। ज्ञान की अगर बात की जाए तो ज्ञान का प्रतीक जो पीपल, पीपल वृक्ष या बोधि वृक्ष है ना। निर्माण का अगर पूछा जाता है निर्माण, तो निर्माण का जो प्रतीक है वो है पद चिन्ह। क्या है? पद चिन्ह। और महापरिनिर्वाण की अगर बात की जाएगी तो महापरिनिर्वाण का जो प्रतीक है वो स्तूप है। तो बुद्ध के जीवन से संबंधित आपने देख लिए प्रतीक। गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम प्रवचन दिया सारनाथ में, जिसको आप धर्म चक्र प्रवर्तन के नाम से जानते हो। धर्म चक्र प्रवर्तन प्रथम उपदेश को। और पढ़ के आ रहे हो जो महाभिनिष्क्रमण है ये इनके गृह त्याग का है। और जिनकी मृत्यु होती है कुशीनारा में, है ना, कुशीनगर जिले में जो कुशीनारा है, तो कुशीनारा में मृत्यु जो होती है जिसको आप महापरिनिर्वाण के नाम से जानते हो। बुद्ध के उपदेश जो संबंधित है वो आचरण की शुद्धता एवं पवित्रता से। भारतीय कला में बुद्ध के जीवन की किस घटना का चित्रण मृग सहित चक्र द्वारा हुआ है, तो इनके प्रथम उपदेश को। धर्मचक्र प्रवर्तन जो किया गया था सारनाथ में, यानी पहला उपदेश। बुद्ध ने सर्वाधिक उपदेश जहाँ पर दिए हैं श्रावस्ती में। सर्वाधिक उपदेश कहाँ दिए हैं दोस्त? श्रावस्ती। बुद्ध यानी बौद्ध जो संघ में भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों के प्रवेश की जो अनुमति बुद्ध द्वारा दी गई थी वो कहाँ पर दी गई थी? तो वैशाली में। कहाँ पर दोस्त? वैशाली में, ठीक है। स्त्री है तो वैशाली विशेषकर जो है वो गर्ल्स के नाम होते हैं वैशाली, तो स्त्री इस तरह थोड़ा रिलेट कर लेना ना, वहाँ दिमाग में काम चल जाएगा। भिक्षुणी के रूप में स्त्रियों को प्रवेश कहाँ? वैशाली में। बुद्ध के जीवन काल में ही बौद्ध संघ प्रमुख जो होना चाहता था, कौन था वो? देवदत्त। ये जो बौद्धिस्ट कनक्लेव रहा, बौद्ध सभाएं यहाँ पर देखते हैं, ठीक है। मिलान करने को भी पूछा जाता है अक्सर आपसे एग्जाम में, या पहले बौद्ध संगीत कहाँ हुई थी, है ना, किसने अध्यक्षता की थी, किसके शासनकाल में, तो यह प्रश्न आपके एग्जाम में बनता है।
तो प्रथम बौद्ध जो संगीत है वो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में हुई है। किसके किस स्थान पर? तो याद रखिएगा राजगृह है। और किसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो महाकश्यप ने की थी। और अजातशत्रु के शासनकाल में यह रहा। द्वितीय बौद्ध संगीत तीन सौ तिरासी, तो चार सौ तिरासी, तीन सौ तिरासी, है ना। तो वैशाली स्थान कौन सा रहा है? वैशाली, ठीक है, वैशाली। अध्यक्षता किसने की थी? तो यह सभाकामी ने अध्यक्षता की थी। और ये किसके शासनकाल में रहा है? काला अशोक के शासनकाल में। तृतीय बौद्ध संगीत दो सौ इक्यावन ईसा पूर्व में पाटलिपुत्र, कहाँ पर हुआ था? ये पाटलिपुत्र में हुआ। किसके शासनकाल में? अशोक के शासनकाल में। और मोगलीपुत्र तिस्म, मोगलीपुत्तिस्म, मोगलीपुत्र तिस्म की अध्यक्षता जो है इन्होंने की थी। तो इसको आप यम लिख लो, है ना, कुछ कोड ऐसे बन। मोगलीपुत्र तिष्य। चतुर्थ बौद्ध संगीत, है ना, कुंडवल, कुंडलवन, तो कुंडलवन कहाँ? कश्मीर। तो कुंडलवन कश्मीर में जो है ये हुआ था चौथा जो बौद्ध संगीत रहा। और वसुमित्र या सुघोष जो है उपाध्यक्ष रहे और वसुमित्र इसकी अध्यक्षता की थी। और कनिष्क के शासनकाल में जो है ये रहा है। तो याद रखना है, पहला जो है आप इस तरह याद रखिएगा एक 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 करके, ठीक है। एक ए, ए से एक अजातशत्रु है और तीसरा जो है वो अशोक है, बीच में काला अशोक है, उसके बाद कनिष्क है। और इसको भी याद रखना अध्यक्षता वाला महाकश्यप सभाकामी, तो एम एस एम बी इस तरह याद रखिएगा, आर बी पी पी की है। क्या है? R B P K A K A K, अध्यक्ष का याद रखने ना एम एस एम बी, ठीक है। क्या आपने देखा बौद्ध की जो चार संगीतियाँ रही, पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी। तो पहला आपने देखा चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, फिर तीन सौ तिरासी रहा है, फिर आपने देखा था दो सौ सैंतालीस ईसा पूर्व, इसके बाद जो ईस्वी की प्रथम शताब्दी रहा, ठीक है। ये कोड क्या था? स्थान वाला कौन से स्थान? तो पहला जो था वो राजगृह का, राजगृह क्या था? R V P K, R V P K, तो राजगृह हो गया, ठीक है, राजगृह। वैशाली हो गया आपका, पी से पाटलिपुत्र और के से कुंडलवन कश्मीर का। और स्थान किसके शासनकाल में? तो ए के ए के ए के ए के। इसके बाद अध्यक्षता के लिए क्या कोड था? यम वी पी वी. तो पहला जो बौद्ध संगीत चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, आर से क्या है? राजगृह है। और वी से वैशाली दूसरा, पाटलिपुत्र, के से कुंडलवन है। अध्यक्ष शासनकाल की यहाँ पर बात करोगे तो एक है, यानी ए से यहाँ पर पहला अजातशत्रु होगा, के से काला अशोक है, ए से अशोक होगा, के से जो है वो कनिष्क, कुंडलवन वाली कश्मीर की। अध्यक्षता यम से क्या आएगा? मोगलीपुत्र, और एक है मोगलीपुत्र, दूसरा यम से हो महाकश्यप। तो पहले कौन सा होगा भाई? महा, मतलब बड़ा जो सबसे इस तरह याद रखना थोड़ा, महा। तो महाकश्यप पहले हो जाएंगे और वी से आपका हो जाएगा वसुमित्र और यश से यहाँ पर जो है वो सर्वकामी वाले और यम से मोगलीपुत्र। तो महाकश्यप, सर्वकामी, मोगलीपुत्र और लास्ट वाले वसुमित्र जिसकी उपाध्यक्ष की बात करोगे तो अश्वघोष। इस तरह है, याद रखिएगा दोस्तों, चार हैं, इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। त्रिपिटक क्या? त्रिपिटक किस से संबंधित है पूछा भी जा सकता है त्रिपिटक। तो त्रिपिटक जैन धर्म या बौद्ध धर्म से। तो त्रिपिटक जो है वो बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है त्रिपिटक। तो त्रिपिटक यानी त्रि, तीन है। पहला यहाँ पर विनय पिटक, दूसरा है सुत्त पिटक और तीसरा है अभिधम्म पिटक। अभिधम्म, तो ये तीन पिटक हैं जो कि बुद्ध के उपदेशों का संग्रह है इसमें। तो विनय पिटक की अगर बात करोगे तो बुद्ध के जीवन की यहाँ पर उपदेश आपको मिलेंगे, उप, ठीक है। अच्छा, विनय पिटक माफ कीजिएगा, तो विनय पिटक या विनय आचार विचार की यहाँ पर बात की गई, ठीक है। तो आचार विचार है जो बुद्ध के जीवन संबंधित रहे हैं। सुत्त पिटक में जो उपदेश की यहाँ पर बात की गई है इनके जीवन के क्या क्या उपदेश रहे। अभिधम्म पिटक है, तो अभिधम्म पिटक विशेषकर इसमें जो बौद्ध धर्म रहा है इसकी जो है दार्शनिक सिद्धांत की व्याख्याएं की गई हैं। विनय पिटक किसके द्वारा लिखा हुआ है? तो उपाली के द्वारा है। सुत, इसके बाद है सुत्त पिटक, तो सुत्त पिटक किसका है? तो ये आनंद ने लिखा है, ठीक है। वो अभिधम्म पिटक, तो अभिधम्म पिटक वाले कौन से हैं? जिन्होंने तीसरी बौद्ध संगीत की क्या है अध्यक्षता की थी, मोगलीपुत्र। तो आपको ज़्यादा डिटेलिंग नहीं करनी है क्योंकि बुद्ध के जीवन से संबंधित से तथ्यों को ही आपके एग्जाम में पूछा जाना है दोस्त। अगला है बौद्ध धर्म में त्रिरत्न इंगित जो करता है वो बुद्ध धम्म और संघ को। तो बौद्ध धर्म की अगर त्रिपिटक पूछा जाता है तो विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। त्रिरत्न अगर पूछा जाता है तो बुद्ध है, धम्म है और संघ है। प्रथम बौद्ध समिति का आयोजन कहाँ पर हुआ था? तो अजातशत्रु के शासनकाल में हुआ था। और कहाँ पर हुआ था? तो आर बी पी के आप पढ़े हो, आर से राजगृह है, बी से वैशाली है, पी से पाटलिपुत्र और के से कुंडलवन। आगे देखो, संसार अस्थिर और क्षणिक है, यह कथन किससे संबंधित है? संसार अस्थिर और क्षणिक है तो किस धर्म से संबंधित होगा? तो यह बौद्ध धर्म का मानना है, संसार अस्थिर है और क्षणिक है।
वह बौद्ध ग्रंथ जिसमें बौद्ध संघ जीवन के नियम प्राप्त होते हैं, तो आचार विचार जो नियम हैं यह विनय पिटक में मिलते हैं। विदेशी राजा जिसने समुद्रगुप्त से अनुरोध किया था कि उसे भारत में बौद्ध विहार बनाने की अनुमति दी जाए, वो थे मेघवर्मन। बोध गया में महात्मा बुद्ध ने दो बंजारों को उपदेश देकर अपना उपासक बना लिया था। वह दो बंजारे कौन से थे? ठीक, पहले हैं मल्लिक और दूसरे हैं तपस्व। सप्तपर्णी जो गुफा स्थित है वह राजगृह बिहार में स्थित है। प्रथम बौद्ध संगीत किसके शासनकाल में? अजातशत्रु के शासनकाल में राजगृह में। अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप। विशुद्धिमग्ग नामक पुस्तक किस संप्रदाय से संबंधित है? हीनयान से संबंधित। जो चतुर्थ बौद्ध संगीत रही है कुंडलवन कश्मीर में कनिष्क के शासनकाल में, जिसकी अध्यक्षता जो है वसुमित्र के द्वारा की गई थी। तो इस चतुर्थ बौद्ध संगीत में बौद्ध धर्म को दो भागों में बांटा गया था, एक रहा हीनयान और दूसरा रहा है महायान। तो विशुद्धि मग्ग नामक पुस्तक किस समुदाय से संबंधित होगी? हीनयान से। शून्यता के सिद्धांत का सर्वप्रथम प्रतिपादन करने वाले बौद्ध दार्शनिक का नाम नागार्जुन। उत्तर प्रदेश में बौद्ध एवं जैनियों दोनों की जो प्रसिद्ध तीर्थ स्थली है, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, और यह स्थल कौशाम्बी है। बौद्ध तथा जैन दोनों ही धर्म विश्वास किसमें करते हैं? तो कर्म तथा पुनर्जन्म के सिद्धांत में। कर्म करने में और पुनर्जन्म में विश्वास कौन करते हैं? बौद्ध प्लस जैन दोनों। ठीक है, अब यहीं पर थोड़ा और ध्यान दे लो कि बौद्ध जैन धर्म दोनों जो है विश्वास करते थे कि इसमें कर्म में दोनों लोग विश्वास करते थे, बौद्ध धर्म वाले हों चाहे जैन धर्म वाले हों, कर्म प्लस पुनर्जन्म दोनों में। और एक तथ्य याद रखना है कि जो जैन धर्म वाले रहे हैं, विशेषकर जैन धर्म वाले, तो जो जैन वाले रहे हैं, रहे हैं मतलब हैं, तो जैन जो है वो आत्मा में विश्वास रखते हैं, आत्मा है, लेकिन बौद्ध वाले कहते हैं ना आत्मा आत्मा नहीं है, आत्मा का विश्वास नहीं रखते थे बौद्ध। बौद्ध धर्म जो है वो आत्मा में विश्वास नहीं रखते, जबकि जैन धर्म वाले रखते हैं। और एक तथ्य पूछा जा सकता है, अगर मोक्ष की बात की जाए तो मोक्ष प्राप्त कब होता है? तो जैन वाले बोलते हैं, जैन धर्म में कहा जाता है जैन धर्म में कि मोक्ष जो है केवल और केवल मृत्यु के बाद ही प्राप्त होगा। लेकिन बुद्ध वाले कहते हैं, बौद्ध धर्म वाले, कि जीवन जीते ही जो है वो संभव है मोक्ष प्राप्त करना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अफगानिस्तान का बामियान जो प्रसिद्ध था किस लिए? बुद्ध प्रतिमा के लिए। वह काल जिसमें बुद्ध की खड़ी प्रतिमा बनाई गई है कुषाण काल में। विक्रमशिला बिहार के संस्थापक कौन है? धर्मपाल हैं। पाल वंश के संस्थापक कौन रहे? गोपाल। उसके बाद आते हैं धर्मपाल। तो धर्मपाल के द्वारा विक्रमशिला विश्वविद्यालय, विक्रमशिला बिहार की जो है स्थापना होती है। कहाँ के स्तूप के उत्खनन में सारिपुत्र के अवशेष प्राप्त हुए हैं? सांची से प्राप्त हुए हैं। वह बौद्ध पवित्र स्थल जो निरंजना नदी पर स्थित है, तो निरंजना नदी पर स्थित बिहार।
का बोध गया, ठीक है, ज्ञान की प्राप्ति। एशिया के ज्योतिपुंज के तौर पर माना किसको जाता है? गौतम बुद्ध को माना जाता है। अगला फैक्ट है कि गौतम बुद्ध के समय का जो प्रसिद्ध वैद्य जीवक किसके दरबार से संबंधित था? जीवक। तो गौतम बुद्ध के समय प्रसिद्ध वैद्य हैं जीवक या बिंबिसार के दरबार की संबंधित रहे। किसके? बिंबिसार के दरबार से संबंधित रहे हैं। बुद्ध कौशाम्बी किसके राज्यकाल में आए थे? उदयन के राज्य का शासनकाल में आए थे। तिब्बत में बौद्ध धर्म के सुधार में महती भूमिका निभाने वाले उपाध्याय अतीश किस बिहार के प्रसिद्ध विद्वान थे? तो विक्रमशिला बिहार। तो बौद्ध धर्म से संबंधित तथ्यों को आपने कवर कर लिया कि महात्मा बुद्ध का जन्म जो है वो पाँच सौ तिरसठ तिरसठ ईसा पूर्व में कहाँ पर कपिल वस्तु के लुम्बिनी नामक स्थान पर हुआ था। बुद्ध के जीवन जो बचपन का नाम रहा, कौन सा नाम था? सिद्धार्थ नाम था। इनकी बचपन के नाम सिद्धार्थ रहा। पिता का नाम जो था इनका शुद्धोधन था। क्या था दोस्तों? शुद्धोधन महात्मा बुद्ध के। और इनकी माता थी महामाया माया माया देवी, जो कि कोलिय वंश या कोलिय गणराज्य से संबंधित थी, कोलिय। जबकि जो पिता शुद्धोधन रहे हैं किस वंश से पूछा जा सकता है, तो याद रखिएगा शाक्य वंश से संबंधित रहे, जबकि जो माता रही वो कोलिया वंश से रही हैं। इसके अलावा गौतम बुद्ध के जो माता पिता रहे इनकी मृत्यु इनके बचपन काल में होती, तो इनका लालन जो पालन लालन पालन रहा है बेसिकली गौतम बुद्ध का, तो इनकी एक मौसी रही है, इनकी मौसी थी that is Prajapati Prajapati Gautami. इसके बाद 16 वर्ष की आयु में क्या है, महात्मा बुद्ध का हो जाती है शादी। किससे शादी होती है दोस्त? यशोधरा से शादी हो जाती है। इसके बाद गौतम बुद्ध के एक पुत्र होते हैं जिनका नाम होता है राहुल। राहुल। और जैसे ही इनकी उम्र होती है उनतीस वर्ष, उनतीस वर्ष की अवस्था में घर छोड़ देते हैं। और घर छोड़ने वाला जो प्रतीक रहा क्या? घोड़ा। घोड़े बैठ के निकल लेते हैं, इस तरह थोड़ा याद रखिएगा। तो घर छोड़ने के बाद पहुंचते हैं आलार, आलार कलाम। तो वैशाली के जो आलार कलाम जो पहुंचते हैं वहाँ पर उनसे जो है सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण करते हैं। कौन सी? सांख्य दर्शन की शिक्षा ग्रहण करते हैं गौतम बुद्ध। उसके बाद शिक्षा ग्रहण करने के बाद ये प्रथम उपदेश देते हैं पांच ऋषियों, पांच ब्राह्मणों को, विशेषकर पांच ब्राह्मणों को, कहाँ पर? सारनाथ में। सारनाथ में, जिसको आप कि, किस नाम से जानते हो? धर्मचक्र प्रवर्तन के नाम से। और इन्होंने जो ज्ञान प्राप्त किया था बेसिकली पैंतीस वर्ष की अवस्था में ज्ञान इनको प्राप्त हुआ। वैशाख की पूर्णिमा रही है। नदी कौन सी है? निरंजना नदी पढ़ के आ रहे हो। पीपल वृक्ष या बोधि वृक्ष के नीचे इनको ज्ञान प्राप्त हुआ, निर्वाण की प्राप्ति हुई। और निर्वाण प्राप्ति के बाद जिनका बचपन का नाम सिद्धार्थ हुआ करता था, ज्ञान प्राप्ति के बाद ये बुद्ध कहलाए। और जहाँ ज्ञान प्राप्त हुआ निरंजना नदी के तट पर वो दृढ़ स्थान कौन सा रहा है? बोध गया, जो कि पवित्र स्थल। इसके बाद क्या पढ़े आप? और क्या पूछा? इन्होंने जो पहला उपदेश दिया था, पूछा अगर जाता है तो पाली भाषा में दिया था, पाली भाषा में उपदेश दिया था। सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिया था? सर्वाधिक उपदेश श्रावस्ती में दिया था। पूछा जाता है यदि महात्मा बुद्ध के जो प्रमुख अनुयायी शासक रहे हैं तो याद रखिएगा बिंबिसार, प्रसेनजित और उदयन। ठीक है, और क्या पूछा जा सकता भाई? तो ये सब बातें हो गई। ठीक है, उसके बाद मृत्यु कहाँ पर होती है? तो चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में जो है कुशीनगर के जिला है एक कुशीनारा, कुशीनारा में जो है अस्सी वर्ष की आयु में इनकी मृत्यु हो जाती है और इसी घटना को आप महापरिनिर्वाण के नाम से जानते हो। ठीक है, इसके बाद क्या पूछा, बौद्ध धर्म का जो बेसिकली सबसे पवित्र त्यौहार है आप जानते हो बैसाखी पूर्णिमा है, जिसे आप बुद्ध पूर्णिमा के नाम से जानते हो। त्रिपिटक है बौद्ध धर्म की, त्रिपिटक कौन? विनय पिटक, सुत्त और अभिधम्म। त्रिरत्न आपने पढ़ा, त्रिरत्न बुद्ध धम्म और संघ। चतुर्थ बौद्ध संगीत हुई जिसमें हीनयान और महायान में विभाजन हुआ। और एक पॉइंट याद रख सकते हो कि बौद्ध धर्म के जो चार, चार बौद्ध धर्म के चार आर्य सत्य। पहला याद रखो दुख, दूसरा क्या होगा? दुख समुदाय है, और तीसरा जो है दुख निरोध होगा, और चौथा होगा दुख निरोध गामिनी प्रतिपदा। ये चार हैं आर्य सत्य। अब इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा पेट में। आगे बढ़ते हैं जैन धर्म पे। अगला टॉपिक है आपका जैन धर्म, जो कि जीवनी एवं शिक्षाएं पढ़ना है महावीर से संबंधित। ठीक है, तो बेसिकली क्या आपको पढ़ना है जैन धर्म में? जीवनी और शिक्षाएं। तो जैन धर्म, ठीक है, जैन धर्म, तो जैन धर्म के संस्थापक कौन थे दोस्त? संस्थापक थे ऋषभ देव। ठीक है, ऋषभ देव जो है वो संस्थापक थे। तो जैन धर्म के प्रथम तीर्थंकर बोला जाए या संस्थापक कौन थे? ऋषभ देव। तो जैन धर्म के 24 टोटल तीर्थंकर हैं। कितने तीर्थंकर हैं? 24। तीर्थंकर का मतलब क्या है दोस्तों? तीर्थंकर, ठीक है, जितने भी तीर्थंकर हो, तीर्थंकर का अर्थ होता है बेसिकली कि यदि आपको केवल्य की प्राप्ति, ज्ञान की प्राप्ति करना है तो केवल और केवल रास्ता है आपके पास तप। तो तप के माध्यम से केवल्य की प्राप्ति तीर्थंकर। तो जैन धर्म में टोटल कितने? तो प्रथम रहे हैं ऋषभदेव, संस्थापक रहे जैन धर्म के ऋषभदेव।
पहले नंबर की याद रख लो, ऋषभदेव रहे संस्थापक, और इनका प्रतीक चिन्ह याद रखो आप बैल, ठीक है, बैल। और दूसरे जो तीर्थंकर रहे विशेषकर अजितनाथ, अजितनाथ, इनका जो रहा है प्रतीक दोस्त वो रहा हाथी। चौबीस है टोटल, तेईसवें याद रख लो और चौबीसवें महावीर स्वामी को। तेईसवें नंबर की याद रखो पार्श्वनाथ, पार्श्वनाथ, इनका जो रहा है प्रतीक वो सर्प का जो फन होता है, सर्प फण, ठीक है, तो सर्प फण होगा। और चौबीसवें रहे हैं ये अपने महावीर स्वामी, तो महावीर स्वामी का रहा है सिंह प्रतीक। तो टोटल चौबीस तीर्थंकर, प्रथम रहे हैं ऋषभदेव संस्थापक, बैल प्रतीक है, दूसरे अजितनाथ हाथी प्रतीक है, पार्श्वनाथ की सर्पफण और महावीर स्वामी चौबीसवें तीर्थंकर रहे हैं, इनका प्रतीक रहा है सिंह। तो सिलेबस में आपके क्या पढ़ना महावीर स्वामी को, तो महावीर स्वामी आप बेसिकली जो है आपको देखना है जैन धर्म की, ठीक है। सिलेबस में क्या है, जैन धर्म और महावीर, तो महावीर के स्वामी के बारे में ही आपको ही पढ़ना है। तो महावीर स्वामी रहे हैं चौबीसवें तीर्थंकर रहे हैं। प्रतीक कौन सा रहा है, तो सिंह प्रतीक रहा है, याद रखिएगा। जन्म जो है पाँच सौ निन्यानबे ईसा पूर्व, पाँच सौ निन्यानबे ईसा पूर्व कहाँ पर हुआ था, तो वैशाली कुंडग्राम, कुंडग्राम वैशाली में हुआ था महावीर स्वामी का जन्म। बौद्ध बुद्ध के पिता का नाम रहा क्या, शुद्धोधन। इनके पिता का नाम बेसिकली जो बचपन का नाम रहा गौतम बुद्ध के, सिद्धार्थ, ये इनके पिता का नाम था, जो कि किस वंश या कुल कुल से संबंधित रहे हैं, तो याद रखिएगा ज्ञात्रिक कुल से संबंधित वंश से रहे हैं। और माता थी इनकी जो है वो त्रिशला, माता का नाम महावीर स्वामी की त्रिशला था। और ये किस वंश से संबंधित रही हैं, लिच्छवी वंश से संबंधित रही हैं। तो दोस्तों बस वीडियो को आप सुनते चलिए, देखते चलिए। वीडियो यदि आप देख के भी जाएंगे तो आप पूरा दस में दस हिस्ट्री में करके आएंगे दोनों मिलाकर, भारतीय इतिहास प्लस राष्ट्रीय आंदोलन। महावीर स्वामी के बचपन का नाम क्या है पूछा जाता है, तो याद रखिएगा वर्धमान। इसके अलावा इनकी शादी हो जाती है, इनकी पत्नी का नाम होता है यशोदा। क्या नाम है, यशोदा। और इनकी पुत्री हो जाती है, इनकी पुत्री का नाम होता है अनोजा। क्या नाम होता है दोस्तों, अनोजा। यह जो है वो प्रियदर्शना, ठीक है, अनोजा और प्रियदर्शना पुत्री। और महावीर स्वामी की माता पिता की जो आयु है इनकी तीस वर्ष की अवस्था होती है, तो इनके माता पिता की जो है मृत्यु हो जाती है। इसके बाद इनकी जो देखभाल है बेशकर तीस वर्ष के हो ही जाते हैं, तो संन्यास लेने की अब बात करते हैं, संन्यास जीवन चाहिए। तो इनके जो बड़े भाई होते हैं, इनके बड़े भाई कौन, नंदीवर्धन। नंदीवर्धन बड़े भाई होते हैं, उनसे अनुमति लेते हैं सन्यासी जीवन के लिए। और इसके बाद संन्यास की अनुमति लेकर के बारह वर्ष जो है वो तपस्या करते हैं। कठोर तपस्या करने के बाद तपस्या जो करते हैं बेसिकली वो होता है जृंभिक जृंभिक गांव के समीप, जृंभिक गांव होता है, उनकी समीप होती है एक नदी, ऋजुपालिका नदी। और ऋजुपालिका नदी के तट पर जो है किस वृक्ष के नीचे? साल वृक्ष के नीचे दोस्त, साल वृक्ष के नीचे इनको जो है ज्ञान प्राप्त होता है। और महात्मा बुद्ध को किसमें ज्ञान प्राप्त हुआ था? पीपल वृक्ष, बोधि वृक्ष के नीचे निरंजना नदी के गोध बोध गया में। और इनको ऋजुपालिका नदी में होता है साल वृक्ष के नीचे। इसके बाद ज्ञान प्राप्त होने के बाद महावीर जो रहे हैं वो जिन, that is जिसको कहते हो विजेता, तो जिन का मतलब होता है विजेता, जिन अरहत यानी पूज्य, अरहत का मतलब होता है पूज्य। इसके बाद निर्ग्रंथ यानी बंधन मुक्त हो जाते हैं ज्ञान प्राप्त होने के बाद, विजेता, पूज्य और बंधन मुक्त। तो महावीर स्वामी उसके बाद उपदेश देने भी जाते, जैसे सारनाथ में महात्मा बुद्ध ने दिया, तो इन्होंने भी अपना पहला जो है उपदेश जो दिया वह प्राकृत भाषा में, प्राकृत उन्होंने पाली भाषा में दिया महात्मा बुद्ध ने, इन्होंने प्राकृत भाषा जिसको आप अर्धमागधी भी बोलते हो। महावीर स्वामी की सबसे पहले जो अनुयायी बनते ना, इन्हीं की दमाद होते हैं, और दमाद का नाम होता है जामाली। तो अगर पूछा जाता है महावीर स्वामी के प्रथम अनुयायी कौन थे, तो इनके दमाद रहे हैं, नाम रहा जामाली। तो ये प्रथम अनुयायी हो गए। अगर पूछा जाता प्रथम जैन भिक्षुणी कौन था, तो नाम था चंदना। कौन था? चंदना थी, तो कि चंपा नरेश दधिवाहन की पुत्री हुआ थी। महावीर स्वामी जो रहे इनके विशेषकर ग्यारह जो है वो प्रमुख शिष्य थे। कितने? ग्यारह प्रमुख शिष्य थे। और इन्हीं ग्यारह प्रमुख शिष्यों को क्या कहा जाता था? गणधर। इनमें से दस जो है, दस की मृत्यु जो है महावीर के जीवन के समय में भी हो जाती है। मतलब महावीर स्वामी जब बीवी थे तभी जो है इनको दस जो है इन्हीं के सामने निपट गए थे, समझ रहे हैं आप। और बचते हैं एक ग्यारहवें नंबर के, कौन था वो बचा? वो थे सुधर्मण। कौन था दोस्त? सुधर्मण बचा था। टोटल कितने थे? ग्यारह शिष्य। तो दस इन्हीं जीवन काल निपट जाते हैं, तो एक बचते हैं सुधर्मण। तो ये हो गया। इसके बाद पूछा जाता है महावीर की मृत्यु, जिसको कि आप निर्वाण के नाम से जानोगे, तो पाँच सौ सत्ताईस, पाँच सौ सत्ताईस ईसा पूर्व में बहत्तर वर्ष की आयु में, कहाँ पर? पावापुरी में, बिहार राज्य का पावापुरी में इनकी जो है क्या है, मृत्यु होती है, निर्वाण प्राप्ति हो जाती है महात्मा बुद्ध की, माफ कीजिए महावीर स्वामी की, ठीक है, जैन धर्म। तो ये एक हो गया ओवरव्यू आपका। इसके अलावा जैन धर्म के आपको त्रिरत्न पढ़ना है, बौद्ध धर्म में आपने पढ़ा त्रिरत्न, बुद्ध धर्म और संघ। और तो जैन धर्म में जो त्रिरत्न है, तो जैन धर्म के त्रिरत्न कौन से हैं दोस्त? एक है सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक आचरण। तो ये जैन धर्म के रहे हैं त्रिरत्न, याद रखिएगा। सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण। और इसके बाद जैन धर्म में दो पांच महाव्रत की बात की गई। इसमें जो ब्रह्मचर्य है, ब्रह्मचर्य किसके द्वारा ऐड किया गया था? तो महावीर स्वामी के द्वारा, याद रखिएगा। और इसके बाद जो जैन धर्म है, सिंपल सी बात, इनका जो आधारभूत मेन है वो क्या है? अहिंसा। अहिंसा से बिल्कुल दूर, अहिंसा, हिंसा नहीं करनी। इसके अलावा जैसे आपने बौद्ध संगीतियाँ चार देखी, तो जैन संगीतियाँ भी दो संगीतियों को याद रखना आपको, प्रथम और दूसरी, द्वितीय। तो पहली जो रही है 310 ईसा पूर्व और दूसरी जो दूसरी जो होगी वो पाँच सौ बारह, पाँच सौ बारह क्या ईस्वी। पहली जो जैन संगीति हुई वह पाटलिपुत्र में हुई है दोस्त, और दूसरी जो है वो वल्लभी में। कहाँ? वल्लभी में। शासक जो है वो चंद्रगुप्त मौर्य होंगे और अध्यक्ष जो है वो स्थूलभद्र के द्वारा, ये पहली स्थूलभद्र के द्वारा और दूसरी की अध्यक्षता जो है वो देवर्धिगण के द्वारा, देवर्धिगण के द्वारा की गई। इसके अलावा क्या पूछा जा सकता है आपसे कि जैन धर्म का जो एक महत्वपूर्ण उत्सव होता है महा बाहुबली में आपने देखा होगा महामस्तकाभिषेक, और ये महामस्तकाभिषेक जो है जैन धर्म का महत्वपूर्ण उत्सव है, जो कि प्रत्येक बारह वर्ष पर जो है कर्नाटका जो राज्य है, कर्नाटक राज्य का श्रवण बेला, श्रवण बेला, तो श्रवण बेल गोला में जो है आयोजित होता है प्रथम, यानी प्रत्येक बारह वर्ष पर। तो ये जैन धर्म से आपने ऊपर ऊपर थोड़ा मोटी मोटा देख लिया। अब आइए टू द पॉइंट को कवर कर लेते हैं। तीर्थंकरों का कालानुक्रम सही क्रम आपको बताना है, तो यहाँ पर आपको ज़्यादा ध्यान नहीं देना है। प्रथम तीर्थंकर याद रखो आप ऋषभदेव। महावीर स्वामी का जन्म स्थान कहाँ है? कुंडलपुर या कुंडलवन, वैशाली। महावीर स्वामी को ज्ञानोदय प्राप्त हुआ है ऋजुपालिका नदी के तट पर। महावीर प्रथम का अनुयायी कौन है? जामाली, जो कि इनके दामाद रहे हैं। त्रिरत्न जो सिद्धांत है, डॉक्ट्राइन ऑफ थ्री ज्वेल्स, सम्यक धारणा, सम्यक चरित्र और सम्यक ज्ञान। सम्यक धारणा यानी सम्यक दर्शन हो गया आपका। तो त्रिरत्न याद रखिएगा जैन धर्म की सम्यक ज्ञान, सम्यक आचरण और सम्यक दर्शन। आगे बढ़ते हैं।
आजीवक संप्रदाय के संस्थापक मक्खली गोसाल रहे हैं। प्रारंभिक जैन साहित्य किस भाषा में लिखा गया था? प्रथम जैन साहित्य अर्धमागधी में, जो कि आप प्राकृत भाषा भी बोल सकते हो। या अपनी एक संप्रदाय था जैन धर्म का। तीर्थंकर जो शब्द संबंधित है जैन धर्म से संबंधित है तीर्थंकर, और तीर्थंकर का अर्थ क्या है? कैवल्य की प्राप्ति केवल और केवल तप के माध्यम से ही संभव है। वह जैन सभा जिसमें अंतिम रूप से श्वेतांबर आगम का संपादन हुआ, पाटलिपुत्रा प्रभास गिरि जिनका तीर्थ स्थल है, कौन है? जैन है। वह धर्म जो विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं रखता है, वह धर्म जो विश्व विनाशकारी प्रलय की अवधारणा में विश्वास नहीं रखता है, नहीं करता है, जैन धर्म है। जैनियों की पवित्र पुस्तकें जो कहलाती हैं वागम सिद्धांत, वह दर्शन जिसमें वह दर्शन जिसने पुनर्जन्म के विश्वास को अस्वीकार कर दिया, वह है चारवाक। कौन सा दर्शन? चारवाक दर्शन। तो दोस्तों यहाँ पर दर्शन की बात की जा रही तो थोड़ा दर्शन से संबंधित यहाँ पर प्रमुख दार्शनिक जो पद्धतियाँ हैं दर्शन, उनके प्रवर्तक देख लेते हैं। जैसे कि आप पूछा जाता है अक्सर आपसे सांख्य, ठीक है, तो पेट का ज़्यादा विशेष कर रहे हैं। सांख्य दर्शन का पूछा जाता है प्रवर्तक, तो याद रखिएगा कपिल। और दूसरा योग का पूछ लिया जाता है तो योग दर्शन की प्रवर्तक जो है वो पतंजलि, ठीक है, बाबा रामदेव वाला हो गया, माफ़ कीजिएगा पंचदल लिखा जाता है, पतंजलि, ठीक है, पतंजलि। इसके बाद सांख्य योग है, फिर न्याय होता है, न्याय दर्शन। न्याय दर्शन के जो प्रवर्तक हैं वो होंगे कौन? गौतम। न्याय दर्शन के प्रवर्तक गौतम हो जाएंगे। और वैशेषिक पूछा जाता है, ठीक है, तो वैशेषिक, वैशेषिक कौन होगा दोस्त? उलूक, उलूक या जो है वो कणाद, कणाद। दो और बचते हैं, that is पूर्व मीमांसा, पूर्व मीमांसा, तो पूर्व मीमांसा के हो जाएंगे, पूर्व है तो जैमिनी होंगे, और बाद जो बादरायण है उत्तर, यानी उत्तर के, उत्तर मीमांसा के कौन है? बादरायण। ये हैं दर्शन और उनके प्रमुख प्रवर्तक। सांख्य के कपिल हैं, योग दर्शन के पतंजलि हैं, न्याय के गौतम या वैशेषिक का उलूक या कणाद होंगे। पूर्व मीमांसा के जो प्रवर्तक होंगे वो दोस्त जैमिनी हैं, जबकि उत्तर मीमांसा के जो है वो बादरायण होंगे। तो ये छह हैं दर्शन उनके प्रवर्तक।
आगे बढ़ते हैं, अगला है टॉपिक आपका सिलेबस का मौर्य वंश, सम्राट अशोक के बारे में आपके सिलेबस में है। प्रश्न है कि प्रथम भारतीय साम्राज्य जो स्थापित किया गया था वो चंद्रगुप्त मौर्य की शासनकाल में। चंद्रगुप्त मौर्य और सिकंदर महान की भेंट का जो उल्लेख किया वो जस्टिन ने किया है। जल की आवश्यकता को ध्यान में रखते हुए जिस प्रथम शासक ने गिरनार क्षेत्र में एक झील का निर्माण कराया था वह चंद्रगुप्त मौर्य रहे। अभिलेख जिससे यह प्रमाणित होता है कि चंद्रगुप्त मौर्य का प्रभाव जो है पश्चिम भारत पर था, वह रुद्रदामन का जूनागढ़ अभिलेख शिलालेख है। कौटिल्य के अर्थशास्त्र की जो पुस्तक है वह शासन की सिद्धांतों की है, राजनीति। किसकी तुलना मैकियावेली के द प्रिंस से की जा सकती है? तो कौटिल्य के अर्थशास्त्र की। राज्य के सप्तांग सिद्धांत के अनुसार राज्य का जो सातवां अंग था वह मित्र था। चाणक्य अपने बचपन में किस नाम से जाने जाते थे? विष्णुगुप्त। वह राजा जिसके एक अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्यमुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था, तो वह अशोक है। कौन? अशोक, जिसके साथ एक अभिलेख। अभिलेख कौन सा रहा है? तो रुम्मिनदेई अभिलेख। सारनाथ स्तंभ का जो निर्माण किया था वह अशोक ने किया। अशोक द्वारा स्थापित सबसे सुरक्षित स्तंभ है लोरिया नंदनगढ़ का। गुर्जरा लघु शिलालेख जिसमें अशोक का नाम उल्लेख किया गया है, यह स्थित है मध्य प्रदेश के दतिया जिले में। ब्राह्मी लिपि का सर्वप्रथम जो पढ़ा गया अभिलेख वो जेम्स प्रिंसेप ने पढ़ा था। वह स्थान जहां प्राक अशोक ब्राह्मी लिपि का पता चला है वो अनुराधापुर है। अपने साम्राज्य के उत्तरी पश्चिमी भाग में उत्कीर्ण राज, राजा ज्ञाओं के लिए अशोक ने किन लिपियों का प्रयोग किया था? तो अरामाइक लिपि, ग्रीक एवं खरोष्टी लिपि। इलाहाबाद में अशोक स्तंभ किस शासक के बारे में सूचना प्रदान करता है? तो इलाहाबाद समुद्रगुप्त। फाहियान भारत में कब आया था? तो तीन सौ निन्यानबे एडी में आया। कलिंग युद्ध का जो विवरण प्राप्त होता है वह अशोक के तेरहवें शिलालेख से प्राप्त होता है। मौर्य मंत्रिपरिषद में राजस्व इकट्ठा करने से जो संबंधित था, मौर्य मंत्रिपरिषद में राजस्व इकट्ठा करने वाला जो होता था इसको क्या कहते थे? समाहर्ता। अशोक का समकालीन तुर्मय कहाँ का राजा था? तो मिस्र का रहा है। एक इतिहासकार के अनुसार शिलालेख में अशोक ने जिस धर्म का प्रतिपादन किया है वह वस्तुतः राजधर्म था। यह फ्लीट, कौन है इतिहासकार? फ्लीट। तो फ्लीट के अनुसार शिलालेख में जो अशोक हैं जिस धर्म का प्रतिपादन किया वस्तुतः वह राजधर्म था। तो यह फ्लीट इतिहासकार के अनुसार बात है।
आधुनिक देवनागरी जो लिपि है, इसका जो प्राचीन रूप है ना, वह ब्राह्मी लिपि है। किसने सहिष्णुता, उदारता और करुणा के त्रिविध आधार पर राजधर्म की स्थापना की? अशोक ने। सांची का स्तूप जो बनवाया था किसने? अशोक ने बनवाया था। और सांची का स्तूप आप जानते हो ये सर्वश्रेष्ठ स्तूप है और लोकेशन आप जानते हो ये एमपी मध्य प्रदेश में होगा। बुलंदी बाग प्राचीन स्थान था पाटलिपुत्र का। मौर्य काल में दंड विधान जो थे वो काफ़ी काफ़ी कठोर थे। मौर्य काल में दंड विधान कैसे कहे? काफ़ी कठोर हुआ करते थे। कालसी प्रसिद्ध किस लिए है? तो अशोक के शिलालेख के लिए प्रसिद्ध है। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन जो व्यतीत किए थे वो श्रवण बेल गोला में पावापुरी। अशोक का वह कौन सा अभिलेख है जिसमें धार्मिक सहिष्णुता के सिद्धांत की बात की गई है? तो वह शिलालेख है, बारहवां शिलालेख है, बारहवां शिलालेख। तो ये अशोक से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य रहे हैं जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो मौर्य वंश में केवल और केवल मौर्य सम्राट अशोक से ही जो संबंधित तथ्य आपके एग्जाम में पूछे जाने। तो अशोक के बारे में एक बार यहाँ पर रिवाइज कर लो आप थोड़ा। तो अशोक अशोक के पिता का नाम क्या था? बिंदुसार। अशोक के पिता का नाम हो गया बिंदुसार। अशोक का राज्याभिषेक कब हुआ था? तो दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था। अशोक जो है राज्याभिषेक यानी राजा बनने से जो पहले थे, यह अवंती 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 जो कि उज्जैनी का जो है वायसराय या उपराजा आप कह सकते हुआ करते थे। अशोक की जो माता थी उनका नाम क्या था दोस्त? अशोक की माता का नाम था शुभदांग्री, शुभदांग्री, ठीक है। इसके अलावा पुराणों में अशोक को क्या कहा गया है? तो पुराणों में अशोक को अशोक वर्धन कहा गया है। क्या कहा गया है? अशोक वर्धन, ठीक है। अशोक नाम का उल्लेख जो विशेषकर मिलता अभिलेख पूछा जाता है तो याद रखिएगा, माशकी अभिलेख है, गुर्जरा है, गुर्जरा अभिलेख, और एक और नेतुर, तो नेतुर अभिलेख हो गया, तो तीन चार रहे हैं। एक था उडैगो, उडैगोलम, उडैगोलम। तो मास्की, गुर्जरा या नेतुर या डैगोला, तो इनमें अगर आपसे ने पूछा जाता है निम्नलिखित में से किस अभिलेख से अशोक के नाम का पता चलता है, तो यही मास्की या गुर्जरा या नेतुर या उदयगोलम में मिलेगा आपको। इसके अलावा अशोक को जो है अभिलेखों में जो है किस नाम से जो है उपाधियाँ दी गई हैं, तो देवा नाम पिए, देवा नाम पिए या देवा नाम प्रियदर्शी, ठीक है, इसके बाद जब दो सौ उनहत्तर ईस्वी में इनका राज्याभिषेक होता है तो दो सौ उनहत्तर ईसा पूर्व में इनका राज्याभिषेक होता है। ठीक आठ वर्ष बाद दो सौ इकसठ ईसा पूर्व, उल्टा चल रहा है ना ईसा पूर्व, दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में जो है ये कलिंग पर आक्रमण कर देते हैं अशोक साहब, समझ रहे हैं, कलिंग पर आक्रमण करते हैं दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में। अशोक जो है किस धर्म को मानने वाले थे? तो याद रखिएगा बौद्ध धर्म के अनुयायी रहे हैं, बौद्ध धर्म के। इसके अलावा जो अशोक रहे हैं, अशोक जी एक होते थे आजीवक संप्रदाय, तो जो आजीवक संप्रदाय के अनुयायी रहे हैं इनके लिए जो है रहने के लिए गुफा कौन सी बनवाई थी? बराबर की गुफाएं जो है पहाड़ियों पर जो है चार जो है पहाड़ गुफाएं बनवाई थी बराबर पहाड़ी पर अशोक ने। नाम इतना डिटेल नहीं पढ़ना आपको, चार गुफाएं बनवाई थी बराबर पहाड़ी, याद रखना, आजीवक संप्रदाय के अनुयायियों के लिए, ठीक है। इसके अलावा जो अशोक के जो अभिलेख हैं, तो अशोक का जो अभिलेख रहा है, इस अभिलेख को बेसिकली तीन भागों में विभाजित किया गया था, जिसको आप कहते हो शिलालेख। तेरह शिलालेख पढ़ते हो अशोक के आप। शिलालेख है, स्तंभ लेख, स्तंभ लेख और तीसरा होगा गुहा लेख, ठीक है। बस इतना समझो आप, बस ज़्यादा डिटेल नहीं पेट के लिए। पूछा जाता है अशोक के शिलालेख की खोज किसने की है? तो अशोक की जो शिलालेख की खोज रहे करने वाले रहे हैं वो टेफेन टेफेंथलर। कब खोज की थी? 1750 ईस्वी में। इसके अलावा जो कौशाम्बी का अभिलेख है, कौशाम्बी का अभिलेख, इसको रानी का अभिलेख भी कहा जाता है। सबसे छोटा अभिलेख कौन सा है? अभिलेख तीन भाग में विभाजित था। तो सबसे जो स्तंभ रहा स्तंभ, तो रुम्मिनदेई, जहाँ पर आप जानते हो गौतम बुद्ध की जो जानकारी मिलती लुम्बिनी जन्म में, तो रुम्मिनदेई से ही, तो रुम्मिनदेई जो स्तंभ लेख है ये सबसे छोटा अभिलेख है। इसके अलावा एक और तथ्य है कि अशोक जो थे वो स्वयं को जो है मगध का, स्वयं को मगध का जो है सम्राट बताया था। तो मगध का सम्राट किस स्तंभ से जानकारी मिलती है? भाब्रू स्तंभ से। और यह लोकेशन कहाँ पर है इसका? भाब्रू स्तंभ का राजस्थान, ठीक है दोस्त, राजस्थान में। तो इस वीडियो को आप शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, पेट में आप पूरा का पूरा करके आएंगे आसानी से। और कुछ तथ्य जो सातवाहन यानी दक्षिण जो राज्य रहा है, अशोक के किसी भी अभिलेख से जो है जानकारी नहीं मिलती है, उल्लेख नहीं किया गया है। कुछ जो तेरह अभी शिलालेख जो दिए गए हैं, पहले शिलालेख में यदि पूछा जाता है तो पशु बल की निंदा की बात की गई है, पशु बलि, ठीक है, तो पशु बल की निंदा, पशु बल की निंदा, इसकी जानकारी किस शिलालेख से मिलती है? तो अशोक का जो पहला शिलालेख है और पहला ही जो पृथक शिलालेख था, पहला पृथक शिलालेख, वहाँ पर जो है सभी मनुष्य मेरी संतान है, यह जो है अशोक का पहला पृथक शिलालेख से जानकारी मिलती है। इसके बाद जो आठवां शिलालेख है ये भी इम्पोर्टेंट है। इसमें जो है विशेषकर जो आ, अशोक रहे, अशोक के तीर्थ यात्राएं जो रहीं उनके उल्लेख किया गया, ठीक है। तो अशोक के तीर्थ यात्राओं का जो उल्लेख है इसकी जानकारी किस शिलालेख से मिलती है? आठवें। इसके बाद धम्म की जो व्याख्या की गई है ना, धम्म की व्याख्या, धम्म तो धम्म के पालन का उपदेश दसवां शिलालेख है, धम्म की व्याख्या ग्यारहवां शिलालेख है। तो पहला याद रखो पशुबल की निंदा और सभी जो मनुष्य है मेरी संतान, यह पहला पृथक शिलालेख से जानकारी मिलती है। इसके बाद अति महत्वपूर्ण एक तेरहवां शिलालेख पूछा जाता है। तेरहवां शिलालेख, इसमें जो है कलिंग के युद्ध की वर्णन की जो है या कलिंग युद्ध की जानकारी जो है मिलती है तेरहवें शिलालेख से। बारहवां शिलालेख, इसमें धार्मिक सहिष्णुता की नीति का उल्लेख है अशोक के। तो अशोक के धार्मिक सहिष्णुता की नीति का उल्लेख किस अभिलेख शिलालेख में मिलता है? याद रखिएगा बारहवां। बस शिलालेख से ज़्यादा, इससे ज़्यादा कुछ नहीं पूछा जाएगा। और जो अशोक रहे, अशोक के समय मौर्य जो साम्राज्य रहा विशेषकर, तो मौर्य साम्राज्य जो है वो प्रांतों की जो संख्या रही वो पाँच थी और इन्हीं पाँच प्रांतों को जो है वो चक्र कहा जाता था, ठीक है। तो अशोक का यह सबसे पूछा जाता है कि जो विशेषकर सम्राट है ना, उनकी जानकारी मिलती है, या बौद्ध जो रहे, बौद्ध धर्म को अपनाने वाले, तो अशोक ये बिल्कुल बौद्ध धर्म को अपनाने ही वाले थे। इसकी संपूर्ण जो प्रबल प्रमाण मिलता है ना, वो भाबरू, वही राजस्थान वाला, ठीक है, राजस्थान भाबरू शिलालेख स्तंभ से। चलिए दोस्तों, अशोक से संबंधित तथ्यों को आपने कवर किया है, इससे ज़्यादा आपके एग्जाम में पूछा नहीं जाएगा। आइए टॉपिक का अगला सिलेबस देखते हैं, that is गुप्त वंश। इसमें समुद्रगुप्त और चंद्रगुप्त द्वितीय, that is Vikramaditya के बारे में। वह गुप्त शासक जिसे सर्व जिसने सर्वप्रथम सिक्के जारी किए थे तो वह था चंद्रगुप्त प्रथम। रजत सिक्के जारी करने वाला प्रथम गुप्त शासक कौन था? तो चंद्रगुप्त द्वितीय था। भारत का नेपोलियन किसको कहा जाता है? अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। भारत का नेपोलियन नाम से जाना जाता है समुद्रगुप्त को। शक विजेता के नाम से किसे जाना जाता है? चंद्रगुप्त द्वितीय को। वह गुप्त शासक जिन्होंने हूणों पर विजय प्राप्त की है, स्कंदगुप्त है। गुप्त स्वर्ण मुद्रा को कहा जाता है, गुप्त स्वर्ण मुद्रा को दीनार कहा जाता था। क्या? दीनार। सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य जो प्राप्त हुआ है वह एरण अभिलेख से। तो सती प्रथा का प्रथम अभिलेखीय साक्ष्य कहाँ से मिलता है? एरण अभिलेख से।
सारनाथ की भूमि स्पर्श मुद्रा वाली बुद्ध प्रतिमा जो कलंकित यानी जो कालंकित की गई वह गुप्त काल से है, है ना। बुद्ध प्रतिमा में जो काल अंकित है वो कब से? गुप्त काल से। प्राचीन भारत में वह वंश जिसके शासनकाल को स्वर्ण युग कहा जाता है, तो प्राचीन काल का स्वर्ण युग कौन सा है? गुप्त वंश। वह राजवंश जो होड़ों के आक्रमण से अत्यंत विचलित हुआ, गुप्त वंश। भाग और बलि, तो इंपॉर्टेंट फैक्ट है, भाग बल, भाग और जो बलि रहे वो राजस्व के स्रोत रहे हैं। भारतीय दर्शन की प्रारंभिक शाखा कौन सी है? सांख्य दर्शन। और सांख्य दर्शन की जो आप अभी बताया गया कि सांख्य दर्शन की जो प्रवर्तक रहे हैं कौन से थे? कपिल थे। कर्म का जो सिद्धांत संबंधित है वह मीमांसा से है। मीमांसा में दर्शन के दो रहे आपने, एक पूर्व मीमांसा और उत्तर मीमांसा। पूर्व मीमांसा के जैमिनी प्रतिपादक रहे, उत्तर मीमांसा के बादरायण। अगला है आपका योग दर्शन। योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि हैं। न्याय दर्शन के प्रसारित जो है वो गौतम। कामरूप में वैष्णव धर्म को जो लोकप्रिय बनाया गया वह शंकर देव के द्वारा बनाया गया। बीजगणित के क्षेत्र में अपने योगदान के लिए विशेष रूप से जाने जाते हैं कौन? भास्कर। कालिदास द्वारा रचित मालविकाग्निमित्रम नामक ग्रंथ का नायक कौन था? अग्निमित्र। गुप्त काल में उत्तर भारतीय व्यापार संचालित जो होता था वह ताम्रलिप्ति बंदरगाह से। कौन सा बंदरगाह रहा है? ताम्रलिप्ति बंदरगाह। कुमारगुप्त प्रथम के मंदसौर अभिलेख में किस श्रेणी का उल्लेख है? रेशम बुनकरों का। वह गुप्त शासक जिसको गुप्त शासकों में पहली बार अभिलेख जारी करने का दायित्व दिया जाता है वो है समुद्रगुप्त। गुप्त शासक जिसको भारत का नेपोलियन कहा जाता है समुद्रगुप्त। और ये जो समुद्र यानी भारत को नेपोलियन कहा है गुप्त शासक को समुद्रगुप्त कहा जाता। तो समुद्रगुप्त को भारत का नेपोलियन कहा किसने था? तो एक रहे हैं Arthur Vincent Smith, Vincent Smith ने कहा था। ठीक है, तो ये भी आपने पढ़ लिया समुद्र। तो समुद्रगुप्त का बेसिकली और एक समझ लो कि जो चंद्रगुप्त द्वितीय रहे हैं, है ना, विक्रमादित्य। तो विक्रमादित्य की उपाधि इनको जो है दी गई थी, परम भागवत की उपाधि है, विक्रमाम की उपाधि है। विक्रमादित्य समुद्रगुप्त, विक्रमादित्य यानी चंद्रगुप्त द्वितीय की अगर बात की जाए, इनके अन्य जो नाम है वो देवगुप्त हैं। देवगुप्त, देवराज पूछा जाए ऑप्शन में या देवश्री पूछा जाए तो ये समुद्र यानी जो आपके चंद्रगुप्त द्वितीय हैं, विक्रमादित्य जिनको कहते हो, इनके अन्य नाम हैं। और क्या इसे संबंधित पूछा जा सकता है, विशेषकर जो एक जनरल नॉलेज के तौर पर याद रखो, जो बौद्ध मठ है ना, बौद्ध मठ, जिसको कि आप आगे चलकर बौद्ध विशाल बौद्ध विहार के नाम से आप जानते हो, तो उस समय जो बौद्ध मठ बनाने की जो अनुमति ली थी समुद्रगुप्त से, वो थे जो श्रीलंका के एक रहे हैं शासक, इनका नाम रहा है मेघवर्ण। तो मेघवर्ण ने जो है वो समुद्रगुप्त से जो है अनुमति ली थी बौद्ध मठ के लिए। चलिए भाई आगे बढ़ते हैं। अब अगला आपका टॉपिक है हर्षवर्धन से संबंधित। तो यहाँ पर हर्षवर्धन सिलेबस में दे रखा है बिस्ली, ठीक है। तो हर्षवर्धन जो संबंधित था, ये वंश कौन से संबंधित वंश से था? तो वर्धन वंश हुआ करता था। वर्धन वंश, वर्धन वंश तब आता है जब गुप्त वंश का क्या है, समाप्ति हो जाती है, गुप्त वंश की समाप्ति। तो गुप्त वंश के पतन के बाद दिल्ली, पंजाब, हरियाणा क्षेत्र, ये थानेश्वर नामक स्थान पर जो है पुष्यभूति अथवा पुष्यभूति नहीं जो है, कौन से? पुष्यभूति। तो पुष्यभूति जो है इन्होंने वर्धन वंश की जो है क्या है, नींव डाली थी वर्धन वंश की। जबकि जो प्रभाकरन, प्रभाकरन, प्रभाकर वर्धन जो रहे हैं, इनको जो है वर्धन वंश का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। तो इन्हीं प्रभावक प्रभाकर के होते हैं दो पुत्र, तो दो पुत्र होती है और एक पितृ पुत्री होती है राजश्री। तो आपको हर्षवर्धन से मतलब है, तो दो पुत्र होते हैं, एक होते हैं राज्यवर्धन, दूसरे होते हैं हर्षवर्धन। और हर्षवर्धन के बारे में ही सिलेबस में आपको पढ़ना है। तो जिनकी पितृ होती है राजश्री का विवाह कर दिया जाता है। तो राजश्री का जो विवाह कर दिया जाता है, इनकी बहनों का हर्षवर्धन और राज्यवर्धन की बहन जो रही राजश्री, इनका विवाह कर दिया जाता है। एक मौखरी वंश के राजा होते हैं ग्रहवर्मा। उसके बाद ग्रहवर्मा की जो है हत्या कर दी जाती है मालवा के शासक देवगुप्त के द्वारा। तो देवगुप्त के द्वारा जो इनके जीजा रहे इनकी हत्या हो जाती है। तो ये जो राज्यवर्धन होते हैं, राज्यवर्धन पहुंचते हैं तो मालवा का शासक रहा देवगुप्त, उसको इनको जो है ख़त्म कर देते हैं, हत्या हो जाती है उनकी। फिर कुछ दिन बाद जो है एक होते हैं देवगुप्त, जो देवगुप्त को मार देते हैं, तो उनके मित्र होते हैं देवगुप्त। तो देवगुप्त आकर कुछ दिन बाद राज्यवर्धन को ख़त्म कर देते हैं। जब राज्यवर्धन खत्म हो जाते हैं तो फिर जो है हर्षवर्धन बचते हैं इनके एक भाई, और इनका जो समय पीरियड है याद रखिएगा, राज्यवर्धन का भाई हर्षवर्धन, हर्षवर्धन ये आपको सिलेबस में पढ़ना है। और हर्षवर्धन का जो समय पीरियड है दोस्त, काल याद रखिएगा, 606 में ये जो है गद्दी पर बैठते हैं और छः सौ सैंतालीस तक जो है ये राज करते हैं। कब से? 606 में। तो राज्यवर्धन की मृत्यु के बाद हर्षवर्धन गद्दी पर 606 ईस्वी में बैठते हैं। हर्षवर्धन का दूसरा जो नाम पूछा जाता है अक्सर, तो याद रखिएगा शिलादित्य। हर्षवर्धन का दूसरा नाम शिलादित्य था। हर्षवर्धन ने कौन कौन सी उपाधि धारण की है? तो परम महेश्वर, परम महेश्वर की उपाधि हो गई, परम भट्टारक की उपाधि, परम भट्टारक की उपाधि। इसके अलावा हर्षवर्धन ने जो अपनी राजधानी रही थानेश्वर, अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो थानेश्वर से इन्होंने अपनी राजधानी जो है वो कहाँ से ट्रांसफ़र की थी? थानेश्वर से सीधे ले आए कन्नौज। और हर्ष के बारे में कहा जाता है कि जो कश्मीर के शासक रहे उनसे जो है हर्षवर्धन जो है महात्मा बुद्ध का जो है दंत का जो अवशेष रहा उसको प्राप्त किया था। कौन? हर्षवर्धन ने। एक है आपका हर्षचरित, तो हर्षचरित के जो लेखक रहे हैं रचयिता बाणभट्ट। बाणभट्ट किस के दरबार से संबंधित रहे हैं? हर्षवर्धन की दरबार से। और हर्षवर्धन की कुछ प्रमुख रचनाएं हैं जो कि अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। नागानंद, ठीक है, नागानंद, रत्नावली, प्रियदर्शिका, प्रियदर्शिका, ये हर्षवर्धन की रचनाएं हैं। एक युद्ध होता है दक्षिण साम्राज्य में जो है विस्तार की समय हर्षवर्धन का युद्ध होता है नर्मदा नदी के तट पर। नर्मदा नदी के तट पर किससे? पुलकेशिन द्वितीय से, पुलकेशिन द्वितीय। और हर्षवर्धन के बारे में क्या पूछा जा सकता है आपके एग्जाम में? प्रयाग, ठीक है, प्रयाग में जो है इन्हों-, इन्होंने जो है प्रत्येक पाँच साल पर, प्रत्येक पाँच वर्ष के अंतराल पर महामोक्ष परिषद, महामोक्ष परिषद का आयोजन किया जाता था। कहाँ? प्रयाग में। और एक पूछा जाता है आपसे तथ्य कि जो चीनी यात्री रहा ह्वेनसांग, ह्वेनसांग जो रहा है वह किसके समय जो है भारत आया? तो यह चीनी यात्री रहा है। 641 में जो है इकतालीस ईस्वी में हर्षवर्धन के समय पे ही आया था, जो कि आपके पेट में पूछा जा चुका है। तो हर्षवर्धन जो है चीनी यात्री होता है, ह्वेनसांग आता है, नालंदा विश्वविद्यालय में शिक्षा ग्रहण करता है। इसका जो मुख्य उद्देश्य होता है जो बौद्ध ग्रंथ है इनको संग्रह करना, इकट्ठा करना। तो ह्वेनसांग जो आया था हर्षवर्धन के समय 641 ईस्वी में, तो इसने जो है एक ग्रंथ लिखा था ह्वेनसांग ने, उस ग्रंथ का नाम था सी यू की। और ह्वेनसांग की जीवनी किसने लिखी थी? ह्वेनसांग की जीवनी जो लिखने वाले थे वो थे हुई ली, हुई ली। तो ये कुछ महत्वपूर्ण तथ्य रहे हैं, ओवरव्यू लिया आप देख लो टू द पॉइंट जो कुछ पूछे गए तथ्य हैं। सम्राट हर्षवर्धन ने जिस स्थान पर राजधानी स्थापित की है वो है थानेश्वर से कन्नौज। महोदया श्री के नाम से जाना जाता था तो कन्नौज को हर्षवर्धन के समय भारत आने वाला चीनी यात्री था ह्वेनसांग 641 ईस्वी में। सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलन का आयोजन किया था, एक कन्नौज और दूसरा प्रयाग में। महामोक्ष परिषद का आयोजन प्रयाग में प्रत्येक पाँच साल पर हर्षवर्धन करवाते थे। हर्षवर्धन को पराजित किया था पुलकेशिन द्वितीय ने।
नर्मदा नदी के तट पर युद्ध हुआ था। तो इस तरह आपने हर्षवर्धन से संबंधित तथ्यों को कवर किया। अब अगला तथ्य है राजपूत काल से। चित्तौड़ का कीर्ति स्तंभ का निर्माण जो कराया था वो राणा कुंभा ने। पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को युद्ध में किस वर्ष में, परंतु अगले वर्ष उससे हार गया था। तो पृथ्वीराज चौहान ने मोहम्मद गोरी को 1911 के युद्ध में हराया, परंतु अगले वर्ष क्या है, उससे हार गया था। पृथ्वीराज चौहान का दरबारी कवि चंद्रबरदाई। मिहिर भोज जो था वो प्रतिहार वंश का शासक था। पृथ्वीराज चौहान ने संयोगिता से, किससे? संयोगिता से विवाह किया था और वह उसके शत्रु जयचंद गहड़वाल की बेटी थी। पृथ्वीराज चौहान के पिता कौन थे? सोमेश्वर चौहान। ग्यारह सौ इक्यानबे ईस्वी में सुल्तान मोहम्मद गोरी को हराने वाले पृथ्वीराज तृतीय किस वंश के राजा थे? चाहमान वंश के। उस कवि का नाम बताना है जिसने पृथ्वीराज रासो नामक एक कविता लिखी थी, जिसमें पृथ्वीराज चौहान के जीवन का वर्णन है। That is Chandra Bardai. तो पृथ्वीराज रासो किसकी? चंद बरदाई की है। अगला है दो प्रमुख शहर चाहमानों के नियंत्रण में कौन कौन से थे? एक दिल्ली और दूसरा अजमेर। तराइन का जो पहला युद्ध है वह मोहम्मद गोरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच 1911 में लड़ा गया था। मोहम्मद गोरी एक तुर्क शासक। अगला देखो आप, गोविंद चंद्र गहड़वाल की रानी कुमारी देवी द्वारा धर्मचक्र जिन विहार बनवाया गया तो वह सारनाथ में। अगला टॉपिक है आपका सल्तनत काल। सल्तनत काल के अधिकांश अमीर योम सुल्तान किस वर्ग के थे? तो तुर्क वर्ग के थे। सल्तान, सल्तनत काल में भूमि को नापने के लिए किस शब्द का प्रयोग होता था? मसाहत शब्द का। सल्तनत काल में सैन्य विभाग के अध्यक्ष को क्या कहा जाता था? आरिज ए मुमालिक कहा जाता था। भारतीय इतिहास में सल्तनत काल के नाम से जाना जाने वाला जो काल रहा है वह 1206 ईस्वी से लेकर के बारह पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी तक। मंगोल आक्रमणकारी चंगेज खां का भारत की उत्तर पश्चिमी सीमा पर किस का, काल में आया था? तो इल्तुतमिश के काल में। भारत के वह मध्यकालीन शासक जिसने इक्ता व्यवस्था प्रारंभ की थी, तो इक्ता व्यवस्था किसकी है? इल्तुतमिश की। दिल्ली का वह प्रथम शासक जिसने दरबार में गैर इस्लामी प्रथाओं का प्रचलन आरंभ किया, बलबन था। रक्त और लौह नीति किसने अपनाई थी? बलबन की है। बलबन के काल में विद्रोह करने वाला बंगाल का जो गवर्नर था वह तुगरिल खां था। वह मध्यकालीन शासक जिसने सार्वजनिक वितरण प्रणाली पीडीएस जो सिस्टम है कोटा वाला, इसको जो प्रारंभ किया था वह अलाउद्दीन खिलजी ने।
अपने आप को दिल्ली सल्तनत का खलीफा घोषित करने वाला शासक कौन था? मुबारक खिलजी। दिल्ली का वह कौन सा सुल्तान है जिसने उत्पादन या उपज का पचास परसेंट भू राजस्व के रूप में वसूला था? अलाउद्दीन खिलजी था। 1303 ईस्वी में काकतीय शासकों की सेना ने किसकी सेना को वारंगल में परास्त किया? अलाउद्दीन खिलजी को। घरी अथवा गृहकर लगाने वाला दिल्ली का पहला जो सुल्तान था वह अलाउद्दीन खिलजी था। आगरा को जिसने राजधानी बनाया वह शासक था सिकंदर लोदी। आगरा की स्थापना भी पूछा जाए तो सिकंदर लोदी। शर्की सुल्तानों के शासनकाल में वह स्थान जिसे पूर्व का सिराज कहा जाता था, जौनपुर। जिस व्यक्ति ने कहा था हुनूज दिल्ली दूरस्थ, यानी अभी दिल्ली दूर है, वह कौन थे? निजामुद्दीन औलिया। मोहम्मद बिन तुगलक अपनी राजधानी दिल्ली से कहाँ ले गया? दौलताबाद। इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया? महत्वपूर्ण प्रश्न। मोहम्मद बिन तुगलक की शासनकाल में इब्न बतूता भारत आया था। इतिहासकार बदायूनी ने किसकी मृत्यु पर कहा था कि सुल्तान को अपनी प्रजा से और प्रजा को सुल्तान से मुक्ति मिल गई? मोहम्मद बिन तुगलक। दिल्ली सल्तनत का सर्वाधिक विद्वान शासक जो खगोल शास्त्र, गणित और आयुर्विज्ञान सहित अनेक विद्या विद्याओं में माहिर था, मोहम्मद बिन तुगलक। भारत में सर्वप्रथम सांकेतिक मुद्रा का प्रचलन जो किया था वह मोहम्मद बिन तुगलक ने। राज्य के खर्च पर हज की व्यवस्था करने वाला पहला भारतीय शासक कौन था? फिरोज शाह तुगलक। दिल्ली का वह सुल्तान जिसने एक रोजगार कार्यालय, एक रोजगार कार्यालय, एक दीवान खैरात तथा दारुल शफा की स्थापना की थी, वह था फिरोज शाह तुगलक। सर्व कर किसने लगाया? तो सर्व कर जो लगाया जाता था वो सिंचाई पर लगने वाला कर था, सर्व कर। दिल्ली का वह सुल्तान जिसने एक अनुवाद विभाग की स्थापना की जिससे विभिन्न संप्रदायों के लोगों में एक दूसरे के विचारों की समझ को जो है बेहतर हो सके, तो वह था फिरोज तुगलक। तो अनुवाद अनुवाद विभाग की स्थापना किसने करवाई? फिरोज शाह तुगलक ने। जौनपुर शहर की स्थापना फिरोज शाह तुगलक ने कराई। ब्राह्मणों पर भी जजिया कर लगाने वाला जो सुल्तान था वह फिरोज शाह तुगलक ही था। टोपरा तथा मेरठ से दो अशोक स्तंभ दिल्ली लाया गया तो वह फिरोज शाह तुगलक ने। बेरोजगारों के सहायतार्थ दिल्ली में रोजगार कार्यालय की स्थापना किसने की? फिरोज शाह तुगलक ने। सर्वप्रथम लोक निर्माण विभाग की स्थापना किसने कराई? फिरोज शाह तुगलक ने।
तैमूर ने किसके शासनकाल में भारत पर आक्रमण किया और दिल्ली को लूटा? नासिरुद्दीन महमूद की। गुलरुखी उपनाम से अपनी कविताओं की रचना किसने की? सिकंदर लोदी ने। वह मध्यकालीन शासक जिसने उद्घोषित किया था कि राजत्व ही बंधुत्व है तथा बंधुत्व ही राजत्व है, वह था बहलोल लोदी। जिसके शासनकाल में गुरु नानक देव ने सिख धर्म की स्थापना की थी, वह था सिकंदर लोदी। भारत में प्रथम मकबरा जो शुद्ध इस्लामी शैली में निर्मित हुआ था, वह बलबन का मकबरा था। भारतीय वास्तुकला में सुर्खी का जो प्रारंभ हुआ है, वह सल्तनत के सुल्तानों द्वारा। प्रसिद्ध संगीतकार तानसेन का मकबरा कहाँ लोकेटेड है? ग्वालियर एमपी में। जंतर मंतर के नाम से जनख्याति प्राप्त खगोलीय वेधशाला का दिल्ली में निर्माण किसने कराया था? जय सिंह द्वितीय ने। अमीर खुसरो दरबारी जो कवि था वह अलाउद्दीन खिलजी का। तूती ए हिंद अमीर खुसरो का जो जन्म हुआ है वह पटियाली में। अमीर खुसरो ने किसके विकास में अग्रगामी की भूमिका निभाई? खड़ी बोली के विकास में। अगला है वैष्णव संतों द्वारा कुछ स्थापित चार मत दिए गए हैं। तो श्री संप्रदाय और इनका मत है विशिष्टाद्वैतवाद का, रामानुजाचार्य का होगा। ब्रह्म संप्रदाय तो द्वैतवाद का माधवाचार्य हैं। रुद्र संप्रदाय जो कि शुद्ध द्वैतवाद की बात करता है विष्णु स्वामी। सनकादि संप्रदाय द्वैताद्वैतवाद निम्बकाचार्य। तो निम्बार्काचार्य का जो है ये है, ये मिलान करने को अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, पीसीएस में पूछा जा चुका है। दिल्ली का वह कौन सा सुल्तान है जिसने अपने संस्मरण स्वयं लिखा था? तो वह फिरोज शाह तुगलक है। सल्तनत काल में डाक व्यवस्था का विस्तृत विवरण जो दिया वह इब्न बतूता है। अगला टॉपिक है मुगल साम्राज्य। वह युद्ध जिसमें एक एक पक्ष द्वारा प्रथम बार तोपों का उपयोग किया गया था तो पानीपत का प्रथम युद्ध रहा है। मेवाड़ के जिस राजा को 1527 ईस्वी में खानवा के युद्ध में बाबर ने हराया था वह था राणा सांगा। बाबर को सर ए पुल के युद्ध में पराजित किसने किया था? सैबानी खां ने। बाबर ने पादशाह की उपाधि जो धारण की वह काबुल में। बाबर द्वारा लड़े गए प्रमुख युद्ध हैं। तो पानीपत का जो प्रथम युद्ध हुआ है वह इब्राहिम लोदी व बाबर के बीच हुआ है और इसमें बाबर विजयी रहा है 21 अप्रैल 1526 को। खानवा का युद्ध होता है 17 मार्च 1527 को राणा सांगा एवं बाबर के बीच और इसमें बाबर विजयी होता है। चंदेरी का युद्ध होता है उनतीस जून पंद्रह को मेदनी राय एवं बाबर के बीच और बाबर इसमें विजयी है। घाघरा का युद्ध होता है छः मई पंद्रह को अफगान एवं बाबर के बीच, तो बाबर भी यहाँ पर विजयी रहा है। तो पानीपत का पहला युद्ध, खानवा का युद्ध, चंदेरी का युद्ध और घाघरा का युद्ध, इन सभी को जीतने वाला बाबर रहा है। पानीपत का युद्ध 21 अप्रैल 1526 है, खानवा का 17 मार्च 1527 है, चंदेरी का उनतीस जून 1528 और घाघरा का है छः मई पंद्रह वह दो शासक जिनके मध्य 17 मई 1540 में कन्नौज के पास युद्ध हुआ था तो शेर शाह एवं हुमायूं के मध्य। शेर शाह सूरी का अंतिम अभियान था कालिंजर राज्य के विरुद्ध। मध्यकालीन भारतीय शासक जिसने पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था प्रारंभ की थी, वह था शेर शाह। तो पट्टा एवं कबूलियत की व्यवस्था प्रारंभ करने वाला कौन था? शेर शाह। शेर शाह सूरी की जो मृत्यु हुई है, वह कालिंजर की युद्ध में हुई है। मध्ययुगीन शासकों में उच्च शिक्षित शासक जो था, उच्च शिक्षित शासक कौन था मध्यकालीन युगीन शासकों में? शेर शाह था उच्च शिक्षित। भारत में चांदी का सिक्का, चांदी का जो सिक्का है वह किस शासक के द्वारा प्रारंभ किया गया था? ये रहा है शेर शाह। वह इतिहासकार जिसने शेर शाह सूरी को अकबर महान से भी बेहतरीन राष्ट्र निर्माता माना है तो के आर कानूनगो ने। अकबर के पूर्व तानसेन को संरक्षण किसने दिया था? राजा रामचंद्र सिंह ने। वह व्यवस्था जो राज्य के कुलीन वर्ग से संबंधित थी, योम जिसे अकबर ने प्रारंभ किया, वो थी मनसबदारी व्यवस्था। तो मनसबदारी व्यवस्था किसने प्रारंभ किया? अकबर ने। हल्दी घाटी के युद्ध में महाराणा प्रताप की राजपूत सेना का सेनापति कौन था? हकीम खान सूर था। अकबर के शासनकाल में ध्रुपद गायकों में जो सम्मिलित थे वो तानसेन और हरिदास थे। अकबर कालीन सैन्य जो व्यवस्था आधारित थी वह मनसबदारी व्यवस्था। दीन ए इलाही को धर्म कहने वाले इतिहासकार अब्दुल कादिर बदायूनी थे। अकबर द्वारा दीवान का पूर्ण रूपेण दर्जा दिया जाने वाला प्रथम व्यक्ति था मुजफ्फर खां तुर्बाती। वह प्रसिद्ध जैन आचार्य जिनको अकबर ने सम्मानित किया था वो था हरिविजय सूरी जैन आचार्य। अधम खां किसके द्वारा मारा गया था? बादशाह अकबर द्वारा। वह बादशाह जिसे एक प्रबुद्ध निरंकुश कहा जा सकता है, बादशाह अकबर। इंग्लैंड की रानी एलिजाबेथ प्रथम का समकालीन भारतीय राजा कौन था? बादशाह अकबर था।
अकबर के राज्यकाल में दक्षिण में एक प्रांत जो मुगल राज्य का भाग नहीं था, गोलकुंडा। राजपूतों का वह राज्य जिसके शासन ने, जिसके शासक ने अकबर की संप्रभुता स्वयं स्वीकार नहीं की थी। अति महत्वपूर्ण फैक्ट है, राजपूतों का वह राज्य कौन सा है जिसकी शासक ने अकबर की संप्रभुता स्वयं स्वीकार नहीं की थी, वह था मेवाड़ का राजा। अकबर ने सर्वप्रथम वैवाहिक संबंध राजपूतों के जिस वंश से स्थापित किए थे वह था कछवाहों का वंश। चांदी बीबी जो, चांदी बीबी जो अकबर के विरुद्ध बहादुरी से लड़ी थी वह कहाँ की थी? बीजापुर की। दक्कन का वह कौन सा राज्य है जो अकबर द्वारा विजित किया गया? दक्कन का अहमदनगर। मुगल बादशाह जहांगीर की पत्नी नूरजहां का वास्तविक नाम क्या था? मेहरुनिसा। जहांगीर ने जिसे नादिर उज जमा की पदवी प्रदान की थी, अबुल हसन। वह शासक जिसने एक सिख गुरु का सिर कलम करवाया था वह जहांगीर था। जहांगीर के विरुद्ध विद्रोह जो किया था खुर्रम, महाबत खां और खुसरो ने। जहांगीर के दरबार में ब्रिटिश शासक जेम्स प्रथम का राजदूत कौन था? William Hawkins. British राजदूत के रूप में सर थॉमस रो भारत आया था तो जहांगीर की शासनकाल में। थॉमस रो किसके शासनकाल में भारत आया था? तो यह ब्रिटिश राजदूत था जहांगीर की शासनकाल में। जहांगीर ने थॉमस रो को कहाँ मिलने का अवसर दिया था? अजमेर में। तो सर थॉमस रो जो आए इन जहांगीर के शासनकाल में और इनको मिलने का अवसर दिया अपने आप से जहांगीर ने अजमेर में। वह कला जिसको जहांगीर ने संरक्षण दिया था, चित्रकला। मुगल सम्राट जहांगीर ने इंग्लिश खान की उपाधि दी थी विलियम हॉकिंस को। मुगल सम्राट जिसने तंबाकू के प्रयोग पर निषेध लगाया, तंबाकू निषेध, तो ये जहांगीर था। वह सिख गुरु जिसने विद्रोही राजकुमार खुसरो की सहायता की थी, गुरु अर्जुन देव ने। अगला है कि एक डच पर्यटक जिसने जहांगीर की शासनकाल का मूल्यवान विवरण दिया है वह कौन था? वो फ्रांसिस्को पेल्सर्ट। मुगल सेना में चिकित्सक नियुक्त किया गया था, वर्नियर को नियुक्त किया गया था। बादशाह जहां बादशाह शाहजहां को सुप्रसिद्ध हीरा कोहिनूर जो भेंट किया था वह किसने किया था? मीर जुमला ने। किसे शाहजहां ने शाह बुलंद इकबाल की पदवी दी थी? दारा शिकोह को। वह सम्राट जिसने अपनी राजधानी आगरा से दिल्ली स्थानांतरित की, शाहजहां। जिंदापीर के नाम से जिंदापीर के नाम से कौन जाना जाता था? औरंगजेब।
दारा शिकोह को जिस स्थान पर दफनाया गया था वह स्थान है दिल्ली। मुगल सेना में सबसे अधिक राजपूत एवं मराठा सेनापतियों का किसने रखा था? औरंगज़ेब ने रखा था। तो एग्ज़ाम में यदि पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सा मुगल शासक रहा जो राजपूत एवं मराठा सेनापतियों को अधिक जो है सबसे अधिक रखा था, तो वह आपके ऑप्शन में अकबर दे देगा, औरंगज़ेब मुगल बादशाह अकबर इस तरह दे देगा, तो आपको लगाना होगा औरंगज़ेब। शाहजहां के शासनकाल में अधिकांश समय तक दक्कन का गवर्नर कौन रहा? औरंगज़ेब था। अपनी विजयों को लिपिबद्ध करने के लिए किस हिंदू को औरंगज़ेब ने ढूंढ निकाला था? ईश्वरदास नागर को। मुगल सम्राट औरंगज़ेब वाद्य यंत्र जो बजाते थे वह बीड़ा वाद्य यंत्र रहा है। वह मुगल बादशाह जिसको दो बार सिंहासनारोहण हुआ औरंगज़ेब था। औरंगज़ेब ने दक्षिण में जिन दो राज्यों को विराजित, जो जिन राज्यों को विजित किया था, विजयी था, वह बीजापुर और गोलकुंडा को जीता था औरंगज़ेब। आगे देखते हैं बहमनी राज्य से संबंध। तो बीजापुर जो राज्य है यह आदिल शाही वंश से संबंधित रहा और संस्थापक इसकी यूसुफ आदिल शाह रहे हैं। स्थापना इसकी चौदह सौ नवासी में हुआ। निजाम शाही वंश के संस्थापक मलिक अहमद चौदह सौ नब्बे में। बरार, तो बरार जो राज्य रहा जहाँ पर इमाद शाही वंश स्थापित रहा और इसके संस्थापक रहे हैं फतेह उल्ला इमाद शाह चौदह सौ नब्बे में स्थापित हुआ। गोलकुंडा, तो गोलकुंडा और बीजापुर को याद रखो आप, गोलकुंडा आदिल शाही, बीजापुर कुतुब शाही, तो दोनों शाही हैं। कुली कुतुब शाह इसके संस्थापक रहे हैं और आदिल शाही, आदिल शाह यूसुफ होंगे संस्थापक पंद्रह सौ बारह और चौदह सौ नवासी है। बीदर बरीद शाह और अमीर अली बर्बाद। तो बीजापुर और गोलकुंडा याद रखो दोस्त, आगे बढ़ो। अगला फैक्ट है कि संत रामदास को किसके शासनकाल से संबंधित किया जाता है? औरंगज़ेब। औरंगज़ेब ने किसको साहिबात उल जमानी की उपाधि प्रदान की थी? जहां आरा को। जजिया कर किसके शासनकाल में पुनः लगाया गया था? औरंगज़ेब। औरंगज़ेब के शासनकाल में जाटों ने किसके मकबरे को क्षतिग्रस्त किया था? अकबर की। वह मुगल बादशाह जिसको शाही बेखबर कहा जाता था, बहादुर शाह था। वह बादशाह जिसके शासनकाल में हिजड़ों तथा महिलाओं के एक वर्ग का प्रभुत्व था, अहमद शाह। अवध का प्रथम नवाब कौन था? शहादत खां था। औरंगज़ेब की 1707 ईस्वी में मृत्यु होने के पश्चात सत्ता जो संभाली थी वो बहादुर शाह प्रथम ने संभाली थी। पिछली बार मिलान करने को आया था, औरंगज़ेब की जगह वहाँ पर 1717 दिया था, गलत कथन पूछा था, इस तरह करके पूछा गया था। बुलंद जो दरवाज़ा बनवाया गया था वो अकबर द्वारा। जहांगीरी चित्रकार जो थे वो अबुल हसन और आकारिजा।
जहांगीर के दरबार में पक्षियों का सबसे बड़ा जो चित्रकार था वह मंसूर था। चित्रकला की मुगल शैली को आरंभ जो किया गया था वह हुमायूं ने किया था। वह मुगल शासक जिसने लाल कलावंत से हिंदू संगीत की शिक्षा ली थी, अकबर था। शेर शाह का मकबरा जो स्थित है सासाराम में और दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण कराया था औरंगज़ेब ने। प्रसिद्ध तानसेन का मकबरा स्थित ग्वालियर में है। किसने अपने बादशाह पति हुमायूं के लिए मकबरे का निर्माण कराया था? हाजी बेगम ने। वह मकबरा जो द्वितीय ताजमहल कहलाता है तो राबिया उद्दौरौनी का मकबरा है। दिल्ली के पुराना किले के वर्तमान स्वरूप का निर्माण करवाया गया था शेरशाह सूरी के द्वारा। फतेहपुर सीकरी में बादशाह अकबर ने निर्मित क्या कराया था? पंचमहल। तो पंचमहल का जो निर्माण है वह बादशाह अकबर के द्वारा कराया गया था और कहाँ पर किसमें है तो फतेहपुर सीकरी के अंदर होगा पंचमहल, ठीक है। तो फतेहपुर सीकरी में आगे देखो आप यहाँ पर महाभारत की फारसी अनुवाद का शीर्षक रजनामा है। वह मुगल बादशाह जिसने अपनी आत्मकथा फारसी में लिखी जहांगीर। रामायण का फारसी भाषा में अनुवाद किया था अबुल कादिर बदायूनी ने। मुगल शाह मुगल शहजादियों में से किसने हुमायूं नामा लिखा है? तो हुमायूं नामा है गुलबदन बेगम की, इनकी चचेरी बहन रही। अनवर ए सुहैली नामक ग्रंथ किसका अनुवाद है? पंचतंत्र का। शाहजहां के शासनकाल का राजकवि कौन था? कलीम था। हितोपदेश हितोपदेश का फारसी में जो अनुवाद किया था वो ताजुल माली ने किया था। हिंदू धर्म ग्रंथों का अध्ययन करने वाला पहला जो मुस्लिम था ना, कौन था? दारा शिकोह था। मुगलों की राजकीय भाषा जो कौन सी थी? मुगलों की राजकीय भाषा थी फारसी। बाबरनामा का अंग्रेजी में अनुवाद किया गया लेडेन और रस्किन के द्वारा। कालिदास के नाटक अभिज्ञान शाकुंतलम का सर्वप्रथम एक यूरोपीय भाषा में अनुवाद विलियम जोन्स ने किया। कश्मीर के शासक जैन उल आब्दीन का वास्तविक नाम क्या था? शाही खां। जौनपुर राज्य का अंतिम शासक कौन था? हुसैन शाह। मुगल प्रशासनिक शब्दावली में माल प्रतिनिधित्व जो करता था वह भूराजस्व को जो है माल कहा जाता था मुगल प्रशासन में। बंदा बहादुर का मूल नाम क्या था? लक्ष्मण देव था। रोहेला सरदार अहमद शाह अब्दाली का विश्वास पात्र कौन था? नजीम खान। ठीक, कौन था? नजीब खान था। रोहेला सरदार अहमद शाह अब्दाली का विश्वास पात्र कौन? नजीब खान था। गाजीउद्दीन हैदर के काल में लिखी गई पुस्तक होप्त कुलजुम प्रशासनिक सुधारों की पुस्तक है। शुजाउद्दौला का मकबरा स्थित कहाँ पर है? फैजाबाद अयोध्या में। होयसलों की प्राचीन राजधानी द्वार समुद्र का वर्तमान नाम क्या है? हैलेविड। पंजाब में अमृत अमृतसर नगर को स्थापित किसने किया है? गुरु रामदास ने। मुगल शासन में तांबे का सिक्का जो कहलाता था वह दाम कहलाता था।
मुगलों ने नवरोज का त्यौहार जो लिया था वह पारसियों से लिया था। मुगलकालीन भारत में राज्य की आय का जो प्रमुख स्रोत था मुगलकालीन भू राजस्व, जिसको माल कहते थे। मुगल काल में मौलिम जो था वह एक जहाज़ का नाम। हैदराबाद की स्वतंत्र राज्य का संस्थापक कौन था? चिन किलिच खां। भारत का वह स्थान जहाँ पर पुर्तगालियों ने प्रथम दुर्ग का निर्माण किया था, कोचीन। मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः कौन थे? चगताई तुर्क। मध्यकालीन भारत के मुगल शासक वस्तुतः चगताई तुर्क। वह समाधि जिसके कारण नांदेड़ गुरुद्वारा सिखों द्वारा पवित्र माना जाता, पवित्र माना जाता है, गुरुदेव गोविंद। तो गुरु गोविंद सिंह। मुगल काल में करोड़ी थे, तो करोड़ी जो थे वह भूराज अधिकारी हुआ करते थे, जिनको करोड़ी कहते थे। सिलेबस का अगला जो टॉपिक है आपका वो है मराठा। मराठों की कराधान प्रणाली से संबंधित युग्म कौन सा? चौथ और सरदेशमुखी है। मुगल साम्राज्य के पतन के बाद सबसे शक्तिशाली देशज शक्ति के रूप में कौन उभरे? मराठा। सुरक्षा के लिए मराठों के राजस्व के दावों को जो जाना जाता है वह चौथ नाम से। शिवाजी के साम्राज्य की राजधानी अवस्थित थी रायगढ़। मराठा रानियों में जिन, जिसने 1700 ईस्वी से आगे मुगल साम्राज्य के विरुद्ध संघर्ष का नेतृत्व किया वह कौन थी? ताराबाई। शिवाजी का वह उत्तराधिकारी जिसे औरंगज़ेब ने ईमानदार की उपाधि दी थी, ताराबाई। किसके समय में मराठा राजा नाचीज हो गया और पेशवा वास्तविक शासक? तो बालाजी बाजीराव। शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? तो शिवाजी ने मुगलों को किस युद्ध में हराया था? सलहार युद्ध में। शिवाजी के समय सरनोबत का पद संबद्ध जो था वह सैन्य प्रशासन से। मराठा साम्राज्य और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रतिनिधियों ने किस वर्ष में सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए थे? तो सत्रह सौ बयासी ईस्वी में। वर्ष सोलह सौ पैंसठ ईस्वी में पुरंदर की संधि का प्रत्यक्ष जो लक्ष्य था वह शिवाजी और बीजापुर के सुल्तान के बीच विवाद की बीज बोना। भारत में मुगल शासन को खत्म करने का एक बड़ी सीमा तक श्रेय किसे दिया जाता है? मराठों को। गुरिल्ला युद्ध, तो गुरिल्ला युद्ध के तरीकों की जो शुरुआत की थी किसने? शिवाजी ने। शिवाजी को छत्रपति का ताज पहनाया गया था वर्ष सोलह सौ चौहत्तर में। छत्रपति शिवाजी महाराज जिनका शासन प्रशासन सोलह सौ चौहत्तर से सोलह सौ अस्सी, यह किस वंश के शासक थे? मराठा वंश। मराठा साम्राज्य का दूसरा संस्थापक किसे माना जाता है? बाजीराव प्रथम को। बाजीराव प्रथम कौन थे? एक पेशवा थे। पुणे कभी पेशवाओं की राजधानी के रूप में जाना जाता था। बाजीराव द्वितीय एक पेशवा थे। वर्ष 1800 कब? 1818 में। 1818 में मराठों द्वारा ब्रिटिश को किए गए आत्मसमर्पण से मराठा साम्राज्य का अस्तित्व समाप्त हो गया, जिससे तीसरे, जिससे तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध भी समाप्त हुआ। तो 1818। शिवाजी महाराज के शासनकाल में मंत्रिपरिषद को किस नाम से जाना जाता था? अष्टप्रधान के नाम से। तो शिवाजी के जो अष्टप्रधान रहे हैं, बेसिकली अष्टप्रधान, अष्टप्रधान की अगर बात करें, अष्टप्रधान तो जो राजा का प्रधानमंत्री होता था, राजा का प्रधानमंत्री वो पेशवा होता था, पेशवा। वहीं पर वित्त और राजस्व जो मंत्री होते थे, वित्त एवं राजस्व, तो वित्त और राजस्व जो मंत्री होते थे जिनको अमात्य कहा जाता था, अमात्य। तीसरे अगर बात करें सचिव, सचिव थे, तो ये सचिव कौन थे? सचिव जो है बेसिकली जो राजकीय पत्र व्यवहार का कार्य देखना है ना। इसके बाद चौथा अगर बात करें सुमंत या दबीर, सुमंत या दबीर, दबीर, तो इनका काम बेसिकली कौन था? ये एक विदेश मंत्री हुआ करते थे, सुमंत या दबीर। पांचवा अष्टप्रधान में, पांचवा अगर बात करूं तो पंडित राव को ले लो। पंडित राव कौन होते थे? विद्वानों और धार्मिक कार्यों के लिए अनुदानों का दायित्व निभाया करते थे। और छठा जो है न्यायाधीश की अगर बात करोगे तो जो मुख्य न्यायाधीश होते थे उनको न्यायाधीश के नाम से। तो छः हो गए, सात और ले लो जिनको मंत्री, जो मंत्री होते थे बेसिकली राजा के दैनिक कार्यों, दरबार की प्रतिदिन की जो कार्यवाही होती थी उनका विवरण रखते थे, तो मंत्री या वाकिया, वाकिया नाम से। और आठवां एक ले लो जैसे सेनापति, ठीक है, तो सेनापति या सर ए नौबत, तो सर या नौबत या सेनापति जो होते थे सेना की भर्ती वगैरह, संगठन, रसद आदि का जो है प्रबंधन जो है देखते थे, मैनेज। तो ये तो अष्ट प्रधान रहे हैं, ठीक है। तो नंबर वन आपने देखा पेशवा, पेशवा राजा मंत्री, राजा का मंत्री, प्रधानमंत्री होता था। वित्त राजस्व वाले अमात्य कहलाते थे और राजा के दैनिक कार्यों का विवरण वगैरह मंत्री या वाकिया नाम से देखते थे। राजकीय पत्र व्यवहार कार्य देखना ये सब सचिव का काम था। और जो सुमंत या दबीर रहे हैं, सुमंत या दबीर वो विदेश मंत्री के नाम से। सेनापति या सर जो नौबत होते हैं इनको सेना की भर्ती संगठन वगैरह देखते थे। पंडित राव जो अष्ट प्रधान रहे तो पंडित राव का विशेष काम क्या था? विद्वान और धार्मिक जो कार्य अनुष्ठान होती इन सब चीज़ों का। और न्यायाधीश आठवें में हो गए तो मुख्य न्यायाधीश ये सब रहे। तो अष्ट प्रधान आगे बढ़ते हैं।
मराठा हो गया कंप्लीट। अगला है आपका सिलेबस का टॉपिक है ब्रिटिश राज्य का अभ्युदय एवं प्रथम स्वतंत्रता संग्राम। भारत में अंग्रेजों की सफलता तथा फ्रांसीसियों की असफलता के जो कारण थे वो अंग्रेजों की बेहतर नौसेना का होना। सुप्रसिद्ध उर्दू शायर मिर्ज़ा गालिब का जो मूल निवास था वो आगरा था। बंगाल की फैक्ट्रियों में से एक जो पुर्तगालियों द्वारा स्थापित की गई थी वह थी हुगली में। वह यूरोपीय समुदाय जिसने भारत के साथ प्रथम व्यापारिक संबंध स्थापित किए थे तो पुर्तगाली थे। भारत में पुर्तगाली शक्ति का वास्तविक संस्थापक अल्बुकर्क था। भारत में मुद्रणालय, भारत में मुद्रण का जो आलय रहा, मुद्रणालय लाने वाले प्रथम कौन थे? पुर्तगीज थे, पुर्तगाली थे। बंगाल में डचों द्वारा स्थापित कारखाना कौन था? चिनसुरा बंगाल में। वह शासक जिसने ईस्ट इंडिया कंपनी को दीवान प्रदान की थी वह था शाह आलम द्वितीय। फ्रांसीसी ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? लुई चौदहवें के शासनकाल में। लंदन में ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के गठन के समय भारत का बादशाह कौन था? लंदन में। तो लंदन में गठन के समय अकबर रहा है, भारत में गठन के समय शाहजहां। आगे देखोगे, असम में सर्वप्रथम चाय कंपनी की स्थापना हुई थी अठारह सौ उनतालीस में। भारत की स्वतंत्रता के पूर्व गोवा जो आधिपत्य में था वो पुर्तगाली शासन के आधिपत्य में। तो पुर्तगीज सबसे पहले आए भी, सबसे बाद में गए भी थे। सिराजुद्दौला लॉर्ड क्लाइव द्वारा परास्त हुआ था पलासी के युद्ध में। किसने अपनी राजधानी मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित की थी? तो मुर्शिदाबाद से मुंगेर स्थानांतरित जो की थी मीर कासिम ने। वह स्थान जहां पर प्लासी युद्ध के बाद मीर जाफर को बंगाल के नवाब की राजगद्दी दी गई थी, मुर्शिदाबाद। उत्तर पश्चिम प्रांत में अवध का जो एकीकरण हुआ था वो 1877 में। इसके बाद ये तथ्य की सहायक संधि जो स्वीकार नहीं की थी वह कौन था? तो इंदौर के जो होलकर राज्य रहे वह सहायक संधि को स्वीकार नहीं किए थे। अवध के नवाब वाजिद अली शाह को ईस्ट इंडिया कंपनी ने गद्दी से कब उतारा था? अठारह सौ छप्पन में। लॉर्ड डलहौजी ने कुशासन के आधार पर अवध का विलय अंग्रेजी राज्य में कर लिया अठारह सौ छप्पन में। तो आप राज्य हड़प नीति के तहत पढ़ते हो, सतारा वगैरह का जो विलय होता है शुरुआत में शुरू किया जाता है, तो अवध का भी विलय होता है, लेकिन अवध का जो विलय है वो राज्य हड़प नीति के तहत नहीं, यह कुशासन के आधार पर जो है अवध का जो है विलय किया जाता है अठारह सौ छप्पन में। रिंग फेस की नीति से नाम जुड़ा है वारेन हेस्टिंग का, तो याद रखिएगा रिंग फेस की नीति से नाम किसका जुड़ा है? तो रिंग फेस नीति जो संबंधित वारेन हेस्टिंग से। बिहार में अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का मुख्य संगठनकर्ता कौन? कुंवर सिंह। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में सबसे पहले भारत की स्वतंत्रता की पहली जो लड़ाई कहा था, किसने कहा था अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह की कि भारत की स्वतंत्रता की पहली लड़ाई है? तो यह वी डी सावरकर ने कहा था, विनायक दामोदर सावरकर ने।
एक नवंबर अट्ठारह को महारानी विक्टोरिया का जो घोषणा पत्र है वह इलाहाबाद में पढ़कर किसने सुनाया था? लॉर्ड कैनिंग ने। अठारह सौ सत्तावन में किसने इलाहाबाद को आपातकालीन मुख्यालय बनाया था? तो लॉर्ड कैनिंग ने। मंगल पांडे कहाँ के विप्लव से जुड़े थे? तो ये बैरकपुर के। नाना साहब का कमांडर इन चीफ कौन था? तात्या टोपे। सन अठारह सौ सत्तावन के बरेली विद्रोह का नेता कौन था? खान बहादुर। भारत की स्वतंत्रता की पहली जो लड़ाई अठारह सौ सत्तावन थी, यह प्रारंभ हुई थी मेरठ से। इलाहाबाद में अठारह सौ सत्तावन के संग्राम का नेता कौन था? मौलवी लियाकत अली। अठारह सौ सत्तावन की स्वतंत्रता स्वाधीनता संघर्ष की वीरांगना महारानी लक्ष्मीबाई की जन्मस्थली वाराणसी है। कौन बड़ी करोड़पति में पूछा जा चुका प्रश्न। अठारह सौ सत्तावन के संग्राम के केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेजों ने किसे पुनः अधिकृत किया? दिल्ली को अधिकृत किया। असम में अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेता कौन था? तो दीवान मानिश, दीवान मनीराम, कहीं कहीं मनीष राम भी लिखा देखने को मिल जाता है। अठारह सौ सत्तावन के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या अवध से थी। भारतीय भाषा में अठारह सौ सत्तावन के विप्लव के कारण, यानी अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता क्रांति रही है, इसके कारण लिखने पर वाला जो प्रथम भारतीय था ना, वो सर सैयद अहमद खां रहा। अगला है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हिंदू मुस्लिम षड्यंत्र का प्रतिफल था, यह कथन था जेम्स आउट्रम का। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? विस्काउंट पामर्स्टन था। तो ये एग्जाम में पूछा जा सकता है कि अठारह सौ सत्तावन के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो विस्काउंट पामर्स्टन। भारतीय प्रेस की स्वतंत्रता के समर्थक कौन थे? Lord Hastings. Viceroy Lord Curzon ने मिस्टर थॉमस रॉबर्टसन को अपने कार्यालय में भारत बुलाया था, तो यह रेलवे में सुधार के संदर्भ में। एकमात्र भारतीय जो भारत के गवर्नर जनरल हुए वे थे सी राजगोपालाचारी। ब्रिटिश संसद में महाअभियोग का मुकदमा जो चलाया गया था वह वारेन हेस्टिंग पर चलाया गया था। भारत का पहला गवर्नर जनरल कौन था? भारत का पहला गवर्नर जनरल, भारत का पहला लॉर्ड विलियम बेंटिक। भारत में अंग्रेजों के समय में प्रथम जनगणना हुई थी कब? तो अठारह सौ बहत्तर में लॉर्ड मेयो के कार्यकाल में। वह वायसराय, अच्छा अठारह सौ बहत्तर आप पढ़ते हो लॉर्ड मेयो, उसके बाद अठारह सौ इक्यासी शुरू हो जाती है प्रत्येक जो है दस साल पे, जो हर दस साल पे जनगणना हो रही है। वह वायसराय जिसकी हत्या अंडमान निकोबार द्वीप समूह में जब वे भ्रमण कर रहे थे एक दंडित अपराधी द्वारा की गई थी, वह लॉर्ड मेयो। भारत में कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से किसने की थी? गोपाल कृष्ण गोखले ने, जी के गोखले ने। लॉर्ड कॉर्नवालिस की कब्र कहाँ स्थित है? गाजीपुर में।
आंग्ल नेपाल युद्ध, आंग्ल नेपाल युद्ध जिसके शासनकाल में हुआ था, लॉर्ड हेस्टिंग। किसे स्वर्ग से उत्पन्न सेना नायक कहा गया है? तो रॉबर्ट क्लाइव को। भारतीय लोक सेवा, भारतीय लोक सेवा का प्रवर्तन किया गया कॉर्नवालिस की शासनकाल में। The problem of the Far East, the the problem the problems of the Far East नामक पुस्तक के लेखक लॉर्ड कर्जन है। भारतीय समाचार पत्रों का मुक्तिदाता मुक्तिदाता चार्ल्स मेटकाफ को कहा जाता है। वह गवर्नर जनरल जिसने भारत में दास प्रथा को समाप्त किया था, लॉर्ड एलनबरो। दास प्रथा को कौन सा गवर्नर जनरल था? Lord Ellenborough. Gandhi को वन मैन बाउंड्री फोर्स कहकर किसने संबोधित किया? तो माउंट बेटन था। माउंट बेटन ने गांधी को वन मैन बाउंड्री कहा। भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय कौन था? भारत का एकमात्र यहूदी वायसराय लॉर्ड रीडिंग था। दिल्ली में उसके, दिल्ली में उसके राजकीय प्रवेश के अवसर पर बम फेंका गया था। तो दिल्ली में कौन प्रवेश कर रहा था? लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय। फिर बम फेंका गया। स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल, भारत का गवर्नर जनरल विलियम बेंटिंक, लेकिन स्वतंत्र भारत का गवर्नर जनरल कौन होगा? Lord Mountbatten. Bengal में भू, बंगाल में भू व्यवस्था को पुनर्गठित करने वाले गवर्नर जनरल कौन थे? Lord Cornwallis. प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? एम हर्स्ट था। प्रथम आंग्ल बर्मा युद्ध के दौरान भारत का गवर्नर कौन था? एम हर्स्ट। आगे बढ़ते हैं। तेरहवां जो टॉपिक है आपका सिलेबस का, भारतीय इतिहास का ब्रिटिश राज्य का आर्थिक प्रभाव। वर्ष 1813 के प्रारंभ में ईस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक एकाधिकारों की समाप्ति का भारत की अर्थव्यवस्था पर क्या प्रभाव पड़ा? तो औद्योगिकीकरण में कमी हुई। अट्ठा अंग्रेजों ने रैयतवाड़ी व्यवस्था सर्वप्रथम कहाँ प्रारंभ की थी? मद्रास प्रेसिडेंसी में। भारत में ब्रिटिश वस्तुओं के आयात पर दी गई विशेष रियासतों का कहा जाता था तो इंपीरियल प्रेफरेंस। ब्रिटिश शासन के समय अर्थव्यवस्था को खोखला करने के सिद्धांत के बारे में पुस्तक किसने लिखी थी? दादा भाई नौरोजी ने। किसने यह विचार दिया था कि भारत में ब्रिटिश आर्थिक नीति घिनौनी है? तो कार्ल मार्क्स ने। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना किसने की? सर विलियम जोन्स ने। अगला प्रश्न है कि भारत में कर्जन के प्रशासन की जो तुलना है वो औरंगजेब से किसने की थी? तो कर्जन के प्रशासन की तुलना औरंगजेब से गोपाल कृष्ण गोखले, जो कि ऑलरेडी कवर कर चुके हो।
सत्रह सौ इक्यानबे ईस्वी में बनारस के जिस ब्रिटिश रेजिमेंट के प्रयासों से हिंदू विधि एवं दर्शन की अध्ययन करने के लिए बनारस में संस्कृत कॉलेज की स्थापना की गई थी, वो है Jonathan Duncan. Asiatic Society of Bengal के जिस सदस्य ने पहली बार मूल श्री भगवद गीता का संस्कृत से अंग्रेजी में अनुवाद किया था, वो चार्ल्स विल्किंसन था। कौन था? चार्ल्स विल्किंसन। तो याद रखिएगा, श्रीमद् भागवत गीता का संस्कृत से अंग्रेजी में अनुवाद किसने किया, कौन सा सदस्य रहा पहली बार जो कि एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल का सदस्य रहा, वो है चार्ल्स विल्किंसन। भारतीय अकाल संहिता अठारह सौ तिरासी का निर्माण किस आयोग द्वारा किया गया था? स्ट्रेची आयोग के द्वारा। अठारहवीं शताब्दी के पूर्वार्ध में बंगाल से निर्यात होने वाली सबसे महत्वपूर्ण वस्तुएं थी सोरा, कच्चा रेशम, चीनी, अफीम। इंडियन सिविल सर्विस परीक्षा में उत्तीर्ण होने वाले प्रथम भारतीय कौन थे? सत्येंद्र नाथ टैगोर थे। तो इसी तरह आपने पूरा जो रहा है भारतीय इतिहास की तेरह टॉपिक कवर कर लिए हैं। कुछ जो ब्रैकेट वाले रहे इनको आइए कवर करके कंप्लीट कर लेते हैं। शॉर्ट नोट, अंग्रेजी शासन के विरुद्ध महत्वपूर्ण विद्रोह है संन्यासी विद्रोह। विद्रोह दे देते हैं, नेता पूछ लेते हैं कौन नेता संबंधित रहा है, है ना, इस तरह एग्जाम में आपसे पूछते हैं। तो संन्यासी जो विद्रोह है यह सत्रह सौ तिरसठ अट्ठारह सौ ईस्वी के समय हुआ। बिहार बंगाल प्रभावित क्षेत्र रहा। केना सरकार और धीरजी नारायण जो है इसके संबंधित नेता रहे हैं। फकीर विद्रोह बंगाल का रहा है सत्रह सौ छिहत्तर सतहत्तर का। मजनून शाह एवं चिराग अली संबंधित नेता रहे हैं। पहाड़िया विद्रोह है बिहार भागलपुर तिलका मांझी सत्रह सौ उन्यासी का है। चुआर विद्रोह बांकुड़ा बंगाल करणगढ़ की रानी शिरोमणि एवं दर्जन सिंह द्वारा। चेरो विद्रोह है झारखंड पलामू में भूषण सिंह नेता अठारह सौ में हुआ। पालीगरों का विद्रोह है तमिलनाडु से संबंधित है वीर पी कट्टावापन सत्रह सौ निन्यानबे अठारह सौ एक में। बेलानम्पी विद्रोह है भील विद्रोह अक्सर एग्जाम में आपसे पूछा जाता है भील विद्रोह। तो भील विद्रोह कब हुआ है दोस्त? 1825 से 31 के बीच। पश्चिमी घाट प्रभावित क्षेत्र रहा है और सेवाराम इसके नेतृत्व रहे करता रहे हैं। रामोसी विद्रोह भी आपके एग्जाम में पूछा जाता है। पश्चिमी घाट संबंधित चित्तूर सिंह नेता अठारह सौ बाईस उनतीस के बीच हुआ है। पागलपंथी विद्रोह भी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, असम में संबंधित रहा क्षेत्र और टीपू जो है नेता रहे इसके अठारह सौ पच्चीस सत्ताईस के मध्य हुआ है। अहोम विद्रोह असम में संबंधित है, गोमधर कुंवर संबंधित अठारह सौ अट्ठाईस है। बहाबी आंदोलन है बिहार उत्तर प्रदेश से संबंधित है। सैयद अहमद बरेलवी अठारह सौ इकतीस में हुआ।
कोल विद्रोह है, भूमिज विद्रोह है, खासी विद्रोह। तो खासी विद्रोह आपके लिए इंपॉर्टेंट है, यह असम राज्य से संबंधित है। तीरथ सिंह इसके नेतृत्व करता रहे, 1833 का है। कंद विद्रोह है उड़ीसा का, फराइजी आंदोलन है बंगाल का। संथाल विद्रोह आपके एग्जाम में पूछा जाता अक्सर, संथाल विद्रोह। तो संथाल विद्रोह संबंधित नेता है सिंधु कान्हू और बंगाल एवं बिहार राज्य संबंधित होगा और 1855 और छप्पन में हुआ है। तो मिलान करने को पूछ लेता अठारह सौ छप्पन सत्तावन। मुंडा विद्रोह झारखंड का है दोस्त, पाइक विद्रोह है, नील आंदोलन है। तो आपसे जो पाइक विद्रोह को भी याद रखना है। तो संथाल विद्रोह है, पाइक विद्रोह, संथाल विद्रोह अठारह सौ पचपन छप्पन, पाइक विद्रोह है, पाइक विद्रोह उड़ीसा से संबंधित होगा अठारह सौ सत्रह पच्चीस। नील आंदोलन, पाबना विद्रोह है, दक्कन विद्रोह है, मोपला। तो मोपला विद्रोह संबंधित होगा मालाबार केरल से, अली मुसलियार नेता होंगे, 1920-22 में संबंधित है। इसके बाद है आपका कूका आंदोलन। तो कूका आंदोलन भी पूछा जाता है, राज्य याद रखो पंजाब है और भगत जवाहर मल और राम सिंह नेता है इसके 1840। रंपाओं का विद्रोह है दोस्त आंध्र प्रदेश। ताना भगत आंदोलन ये आपसे पूछ लिया जाता है। ताना भगत आंदोलन तो जतरा भगत जो है इसके नेता हैं और 1914 ईस्वी का है ये, बिहार राज्य संबंधित होगा। तेभागा आंदोलन है, उसके बाद तेलंगाना आंदोलन है, आंध्र प्रदेश संबंधित होगा। अठारह सौ सत्तावन की महान क्रांति के प्रमुख केंद्र हैं, ये अति महत्वपूर्ण तथ्य है। तो दिल्ली, दिल्ली से शुरुआत होती है, आप जानते हो मेरठ से स्टार्ट होता है, है ना। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, दिल्ली चलो नारा हो, दिल्ली चलो पहुंचते हैं, बहादुर शाह जफर वहां बैठे आराम कर रहे होते हैं। तो बहादुर शाह जफर जो है भारतीय ना, यहाँ पर नायक दिए गए हैं। वक्त खां सैन्य नेतृत्व किए थे दिल्ली से और 11 से 12 मई अठारह सौ सत्तावन। इसके बाद कानपुर, तो कानपुर से नेतृत्व किसने किया है? नाना साहब, है ना, धुंधुपंत, तात्या टोपे। लखनऊ बेगम हजरत महल संबंधित है। तो आपसे केंद्र पूछ लिया जाता है, नेतृत्वकर्ता आपसे अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। तो झांसी से रानी लक्ष्मीबाई, इलाहाबाद से लियाकत अली, जगदीशपुर से कुंवर सिंह, जगदीशपुर बिहार आ रहा पूछा जाता है तो कुंवर सिंह होंगे। बरेली से खान बहादुर खां हैं, फैजाबाद मौला मौलवी अहमद उल्ला खां, फतेहपुर से अजीमुल्ला ने लिया। और तो ये हैं, और उनके जो दमन करता रहे हैं, जैसे झांसी की रानी हीरोज रहे है ना, ये दमन करता रहे हैं। तो इनके विरोध में जो अंग्रेज रहे हैं, विद्रोह को दबाने वाले यहाँ पर दिया गया है। निकलसन कैंपबेल जो है कानपुर नाना साहब के वाले में रहे।
लखनऊ में हेनरी लॉरेंस हैं। तो खासकर जो आपसे एग्जाम में पूछा जाता है ना, वो यहाँ पर केंद्र पूछे जाएंगे उनके नेतृत्वकर्ता। तो दमन वाले में देख लो, एक कानपुर का कैंपबेल का, एक रानी लक्ष्मीबाई हीरोज का, दमनकर्ता में। आगे बढ़ते हैं। प्रमुख राजवंश संस्थापक और राजधानियां हैं। तो हर्यक वंश के संस्थापक बिंबिसार राजधानी राजगृह, शिशुनाग वंश के संस्थापक शिशुनाग वैशाली राजधानी, नंद वंश के संस्थापक महापद्मनंद पाटलिपुत्र, मौर्य वंश के संस्थापक चंद्रगुप्त पाटलिपुत्र राजधानी, शुंग वंश के राज संस्थापक पुष्यमित्र शुंग पाटलिपुत्र राजधानी, कण्व वंश के संस्थापक वासुदेव पाटलिपुत्र, सातवाहन की संस्थापक सिमुक रहे हैं और प्रतिष्ठान राजधानी रही है। कुषाण वंश का शासन शासन संस्थापक जो था वह कुजल कडफिसेस था, पुरुषपुर राजधानी। गुप्त वंश का श्रीगुप्त, वाकाटक वंश का राजधानी वंश का संस्थापक था बिंध शक्ति और राजधानी पाटलिपुत्र, यानी गुप्त वंश की जो है पाटलिपुत्र है। हूण वंश की अगर बात की जाए तो हूण वंश के संस्थापक तोरमाण हैं, सियालकोट राजधानी है। वर्धन वंश की वर्धन वंश जो कि हर्षवर्धन का आपका सिलेबस में दिया गया है, तो यहाँ पर वर्धन वर्धन वंश के जो संस्थापक हैं पुष्यभूति हैं। थानेश्वर कन्नौज राजधानी, तो थानेश्वर से कन्नौज जो राजधानी लाया था हर्षवर्धन रहा। पांड्य वंश का संस्थापक नोडियान मदुरई रा, चोल वंश का संस्थापक विजयालय तंजौर। पल्लव वंश है तो पल्लव वंश के संस्थापक सिंहवर्मन चतुर्थ रहे, कांचीपुर राजधानी। राष्ट्रकूट की मिलान करने को पूछ लेता दंतिदुर्ग, तो दंतिदुर्ग जो है ये संस्थापक मान्यखीत राजधानी रही। चालुक्य, चालुक्य तो चालुक्य के संस्थापक रहे हैं चालुक्य वंश के तैलप द्वितीय, मान्यखीट कल्याण राजधानी होगी। चालुक्य बादामी, तो चालुक्य कल्याणी चालुक्य बादामी के जो राजवंश रहा है इसकी संस्थापक जयसिंह प्रथम रहे हैं, वातापी राजधानी थी। वहीं पर चालुक्य बेंगी की राज स्थापना विष्णुवर्धन ने बेंगी राजधानी होगी। होयसल वंश की राज संस्थापक विष्णुवर्धन, द्वार समुद्र राजधानी। यादव वंश जो था, यादव वंश इसके संस्थापक थे भिल्लभ पंचम, देवगिर राजधानी थी। कदम वंश के मयूर शर्मन, काकतीय वंश बीटा प्रथम, गंग वंश बृहस्पति पंचम, पाल वंश के संस्थापक गोपाल थे और राजधानी थी मुंगेर। सेन वंश के सामंत सेन, कारकोट वंश की दुर्लभवर्धन, उत्पल वंश की अवंती वर्मन, लोहार वंश के संग्राम राज, बर्मन वंश के पुष्यवर्मन, गुर्जर प्रतिहार, गुर्जर प्रतिहार वंश के संस्थापक नागभट्ट प्रथम थे और कन्नौज थी राजधानी, इंपॉर्टेंट है। गहड़वाल वंश चंद्रदेव, चौहान वंश वासुदेव, परमार वंश की उपेंद्र है, चंदेल वंश के नन्नुक हैं, सोलंकी वंश की मूलराज हैं।
गुलाम वंश तो गुलाम वंश के संस्थापक हैं कुतुबुद्दीन ऐबक, राजधानी है दिल्ली। खिलजी वंश तो ये क्रम आप याद रखो। फिर संगम वंश है तो मुगल जो साम्राज्य रहा आपका लोदी वंश तक, गुलाम वंश से शुरू होकर लोदी वंश तक मुगल साम्राज्य। तो गुलाम वंश का संस्थापक कुतुबुद्दीन ऐबक, राजधानी दिल्ली तो दिल्ली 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 देख रहे हैं मुगल वंश की। खिलजी वंश का जलालुद्दीन खिलजी, तुगलक वंश का गयासुद्दीन तुगलक है, सैयद वंश का खिज्र खां है और लोदी वंश का बहलोल लोदी। तो गुलाम वंश का इसका सीरियल भी याद रखो और संस्थापक इंपॉर्टेंट एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा एक। इसके बाद संगम वंश, तो संगम वंश के जो संस्थापक हरिहर एवं बुक्का, विजयनगर साम्राज्य अक्सर एग्जाम पूछा जाता है, तो विजयनगर राजधानी है और संगम वंश के रहे हैं, पूछा जाएगा विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक, तो हरिहर और बुक्का दो नामक भाई रहे। शालू वंश की राजधानी नरसिंह विजयनगर है और इसके संस्थापक है नरसिंह शालुव। तुलुव वंश के संस्थापक हैं वीर नरसिंह और राजधानी है विजयनगर। तो यहाँ सालू देख रहा है, यहाँ पर शालू है, नरसिंह शालू होंगे शालू वंश के, तुलुव वंश होंगे वीर नरसिंह। आरवीडु वंश, तो संस्थापक तिरुमल, राजधानी है पेनकोंडा। बहमनी वंश के संस्थापक हैं हसरत गंगू। आदिल शाही वंश की आदिल शाह, निजाम शाही की मलिक अहमद, इमाद शाही की फतेहुल्लाह अहमद शाह, कुतुब शाही वंश है, वजीर शाही है, शर्की वंश, मुगल वंश। तो मुगल वंश के संस्थापक बाबर याद रखो, दिल्ली आगरा राजधानी होगी। उसके बाद भोंसले वंश है, हैदराबाद की स्वतंत्र राज्य हैं। तो दिए हैं जो इंपॉर्टेंट बताए इन्हीं को आपको पढ़ना है, कुछ और नहीं पढ़ना। महाजनपदों का उदय दिया हुआ है दोस्तों, तो महाजनपदों से आपसे राजधानियाँ वगैरह पूछा जा सकता है, तो महाजनपद उनकी राजधानियों को याद रखो, इतना ही पर्याप्त होगा। अंग की राजधानी होगी चंपा, मगध की राजधानी गिरिव्रज, ये राजगृह होगी। काशी की वाराणसी है, वत्स की कौशाम्बी होगी, वज्ज की वैशाली विधि मिथिला है, कोसल की श्रावस्ती है, अवंती तो उत्तरी अवंती की राजधानी उज्जैन है, दक्षिणी अवंती की महिष्मती होगी। मल्ल की राजधानी है कुशावती या कुशीन। पंचाल की राजधानी होगी अहिछत्र या काम्पिल्य, चेद की राजधानी शक्तिमती, कुरु की राजधानी इंद्रप्रस्थ। तो मिलान करने को पूछा जाएगा आपके एग्जाम में इतना ज़्यादा, या कोई दे देंगे कि मत्स्य की राजधानी क्या थी सोलह जनपदों में, तो विराट नगर होगा। कुरु की इंद्रप्रस्थ है, चेद की शक्ति होगी। कंबोज की राजधानी हाटक है, सूरसेन की मथुरा है, अश्मक की राजधानी पोटल पोतन होगी, गांधार की तक्षशिला। तो चार मिलान करने को भी दे देंगे, अगर एक दो मिला ले जाएंगे तो मिल ही जाएगा आपका। तो सोलह महाजनपद उनकी राजधानियाँ हो गया। और इसी के साथ पूरा आपका जो भारतीय इतिहास कंप्लीट हो जाता है। अब बढ़ते हैं भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन, तो टू the point इसको भी करके पूरा कंप्लीट करते हैं भारतीय इतिहास को। दस प्रश्न दस नंबर आ जाएंगे यहीं से। तो भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का जो पहला टॉपिक दिया, स्वाधीनता आंदोलन के प्रारंभिक वर्ष।
उन्नीस सौ उनतीस से उनतालीस के बीच मजदूर आंदोलन के मंद पड़ने का जो कारण था वह ट्रेड यूनियन कांग्रेस का कई गुटों में विभाजन होना। वह स्थान जहां पर पहली बार 1915 ईस्वी में हिंदू महासभा का गठन हुआ था वह हरिद्वार था। 1936 ईस्वी में अखिल भारतीय किसान सभा की प्रेसिडेंट कौन थी? स्वामी सहजानंद सरस्वती। 1940 के अगस्त प्रस्ताव में प्रस्ताव जो रखा गया था वह प्रांतीय स्वायत्तता का। असहयोग आंदोलन चलाने की प्रेरणा देने वाला तात्कालिक जो कारण था वह खिलाफत के प्रति अन्याय। खुदाई खिदमतगार संगठन का संस्थापक, खुदाई खिदमतगार संगठन का संस्थापक खान अब्दुल गफ्फार खान। 1908 ईस्वी में मुस्लिम लीग के स्थायी अध्यक्ष के रूप में जो चुनाव हुआ था वह हुआ था आगा खां का। वह मुस्लिम नेता एनी बेसेंट द्वारा स्थापित की गई होम रूल लीग में सम्मिलित हुआ था, मोहम्मद अली जिन्ना था। तो मोहम्मद अली जो जिन्ना रहे हैं वो एनी बेसेंट द्वारा दो मुस्लिम लीग की स्थापना की गई थी। माफ़ कीजिए, मुस्लिम लीग होम रूल होगा, ठीक है। तो होम रूल की, home rule league, home rule league स्थापना आप जानते हो कि आपका बाल गंगाधर तिलक से संबंधित हो जाता है, दूसरे एनी बेसेंट से। तो जो एनी बेसेंट वाला होम रूल लीग स्थापना हुआ था, इसमें जो सम्मिलित होने वाले मुस्लिम नेता अगर पूछा जाता है तो मोहम्मद अली जिन्ना होगा। सर्वप्रथम बंगाल में ब्रिटेन की वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव जो दिया वह कृष्ण कुमार मित्र की साप्ताहिक जो पत्रिका थी संजीवनी। 1906 ईस्वी में स्वराज को राष्ट्रीय आंदोलन का लक्ष्य घोषित करने वाला भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? दादा भाई नौरोजी थे। वर्ष 1920 ईस्वी में कांग्रेस के नागपुर अधिवेशन में असहयोग का मुख्य प्रस्ताव जो प्रस्तुत किया था वह सी आर दास चितरंजन दास ने। असहयोग का मुख्य प्रस्ताव किस अधिवेशन में? नागपुर अधिवेशन में 1920 का रहा। अगला जो टॉपिक है स्वदेशी तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन, महात्मा गांधी तथा अन्य नेताओं की भूमिका। वंदे मातरम भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का शीर्ष गीत बना स्वदेशी आंदोलन में। ब्रिटिश पत्रकार एच डब्ल्यू नेविंसन जो जुड़े थे वह स्वदेशी आंदोलन से जुड़े थे। तो अगर पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन सा ब्रिटिश पत्रकार था जो तो स्वदेशी आंदोलन से जुड़ा था, तो एच डब्ल्यू नेविंसन। क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत समाज की स्थापना किसने की? बी डी सावरकर ने, विनायक दामोदर सावरकर ने। बंगाल का विभाजन करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? लॉर्ड कर्जन था। बंगाल विभाजन कब हुआ है? 16 अक्टूबर 1905 को। बंगाल विभाजन का निर्णय घोषणा जो की गई है कब? तो 20 जुलाई 1905। अगला है कि यह कथन है कि विदेशी कपड़ों को जलाना एक निष्ठुर बर्बादी है, किसने कहा था? रविंद्रनाथ टैगोर ने। बंगाल के विभाजन के समय बंगाल का लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन था? Sir Andrews Fraser.
1904 से लगातार भारत को स्वशासन देने पर बल दिया था किसने? दादा भाई नौरोजी ने। ब्रिटिश वस्तुओं के बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले किसने दिया था? कृष्ण कुमार मित्र ने। ब्रिटिश वस्तुओं का बहिष्कार का सुझाव सबसे पहले किसने दिया? कृष्ण कुमार मित्र ने। बंगाल के विभाजन 1905 के विरोध में हुए आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? सुरेंद्र नाथ बनर्जी ने। स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व दिल्ली में किसने किया था? सैयद हैदर रजा ने। मद्रास में स्वदेशी आंदोलन का नेतृत्व किसने किया था? चिदम्बरम पिल्लई ने। विदेशी वस्त्रों की बर्बादी ही उनके साथ सर्वोत्तम व्यवहार है, यह किसने कहा था? महात्मा गांधी ने। प्रसिद्ध दांडी मार्च जो शुरू हुआ वह 12 मार्च 1930 को। नमक सत्याग्रह के समय गांधी के गिरफ्तार हो जाने के बाद आंदोलन के नेता के रूप में उनका जो स्थान लिया वह अब्बास तैयब ने। वह आंदोलन जिसमें भाग लेने के लिए आचार्य विनोबा भावे प्रथम बार गिरफ्तार हुए थे, सविनय अवज्ञा आंदोलन रहा है। शक्ति के विरुद्ध अधिकार की इस लड़ाई में मैं विश्वास की सहानुभूति चाहता हूँ, यह कथन संबद्ध किससे? महात्मा गांधी की दांडी यात्रा से। वह प्रांत जिसके सत्याग्रहियों की संख्या महात्मा गांधी के दांडी कूच में सर्वाधिक थी, गुजरात। महात्मा गांधी ने दांडी यात्रा किस आदर्श वाक्य के साथ आरंभ की थी? आदर्श वाक्य था, अंत तक लड़ो। भारतीय इतिहास में तिथि छः अप्रैल 1930 जो जानी जाती है किस लिए? तो महात्मा गांधी द्वारा सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत छः मार्च छः अप्रैल 1930 और 12 मार्च 1930 क्या होगा? दांडी मार्च। तो दांडी मार्च करके पहुंचते हैं तभी तो सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू करते हैं। अगला है कि गांधी जी ने दांडी मार्च जो प्रारंभ किया नमक कानून तोड़ने के लिए किया। वानर सेना वानर सेना और मंजरी सेना जो संबंध है ना, वो सविनय अवज्ञा आंदोलन से। गांधी की यात्रा से संबंधित दांडी जो स्थित होगा वो नवसारी डिस्ट्रिक्ट में। अगला बढ़ते हैं, अगला जो टॉपिक है भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का क्रांतिकारी आंदोलन तथा उग्र राष्ट्रवाद का उदय। तो इनसे संबंधित तथ्यों को देखते हैं। गोरखपुर जेल में फांसी पाने वाला जो क्रांतिकारी था वो राम प्रसाद बिस्मिल था, है ना, राम प्रसाद बिस्मिल थे। चलिए 1904 में क्रांतिकारी संगठन अभिनव भारत संगठित जो किया गया था महाराष्ट्र में। वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन की जो स्थापना हुई थी वह दिल्ली में हुई। Hindustan socialist republic association Delhi में। और इसके पहले आप जानते हैं 1924 वाला जो कानपुर षड्यंत्र यानी जो आपका लखनऊ 9 अगस्त 1935 जो काकोरी ट्रेन एक्शन रहा है, वो संगठन उसमें कौन शामिल रहा है? एच वाले शामिल रहे हैं। तो एच जो गठन हुआ था 1924 कानपुर में गठन हुआ था इसका। उसके बाद 1928 में होता है एच एस आर ए की, हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिक एसोसिएशन, तो यह दिल्ली में होती है। भगत सिंह ने सेंट्रल असेंबली में जो बम फेंका था वह बटुकेश्वर दत्त के साथ फेंका था। इंडिपेंडेंट लीग की स्थापना किसने की है? रास बिहारी बोस ने। इंडिपेंडेंट लीग। इंकलाब जिंदाबाद का नारा संबंधित होगा भगत सिंह से। काकोरी केस के अभियुक्तों के बचाव हेतु किसकी अध्यक्षता में एक समिति का गठन हुआ था? गोविंद बल्लभ पंत, उत्तर प्रदेश के पहले मुख्यमंत्री। काकोरी कांड मुकदमे में सरकारी वकील कौन थी? जगत नारायण मुल्ला। काकोरी षड्यंत्र कांड का वह एकमात्र क्रांतिकारी जो पुलिस से गिरफ्तारी से बच निकला था, चंद्रशेखर आजाद रहे हैं। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन का गठन किया गया, देखिए चारे का गठन 1924 में जहां किया गया था वो कानपुर था। भारतीय शांति का जो जनक कहा गया वो बीजी तिलक को, बाल गंगाधर तिलक। किसने कहा था? वैलेंटाइन सिरोल रहे हैं। वह युग में जिसको इंग्लैंड में अंग्रेज अधिकारियों की हत्या के आरोप में फांसी की सजा मिली, मदन लाल ढींगरा था ऊधम सिंह। भारतीय स्वतंत्रता के लिए फांसी पाने वाले प्रथम रिकॉर्डेड मुस्लिम का नाम था अशफाक उल्ला खान। आलोचना और स्वतंत्र चिंतन एक क्रांतिकारी की दो विशेषताएं हैं, ये कहा था भगत सिंह ने। वह प्रथम भारतीय जिसको पत्रकार के रूप में अपने कर्तव्य निर्वहन के लिए जेल भेजा गया, बाल गंगाधर तिलक को। क्रांति की तलवार विचारों के उभरे हुए पत्थर पर तेज की जाती है, यह कहा गया है भगत सिंह द्वारा। लाहौर षड्यंत्र मुकदमे के परिणाम स्वरूप फांसी जो हुई वो भगत सिंह, राजगुरु एवं सुखदेव को। कांग्रेस पर अनुनय विनय तथा विरोध की राजनीति करने का जो आरोप लगाया वो बाल गंगाधर तिलक ने। प्रथम महायुद्ध के दौरान कहाँ पर भारत की एक अस्थायी सरकार बनी थी जिसकी प्रेसिडेंट राजा महेंद्र प्रताप थे, तो अफगानिस्तान में। गदर पार्टी के नेता कौन? लाला हरदयाल। गदर पार्टी की जो स्थापना हुई थी संयुक्त राज्य अमेरिका में। कनाडा की यात्रा पर निकला एक जलपोत कौन था? कामागाटा मारू। स्वराज पार्टी के गठन में शामिल होने वाले लाला लाजपत राय रहे। महात्मा गांधी के साथ चंपारण सत्याग्रह में भाग लेने वाले सम्मित जो थे राजेंद्र प्रसाद, अनुग्रह नारायण। स्वराज पार्टी के संस्थापक कौन थे? सी आर दास। देशबंधु के नाम से प्रसिद्ध चितरंजन दास। स्वराज पार्टी निर्माण के लिए कांग्रेस के अध्यक्ष पद से त्यागपत्र किसने दिया? सी आर दास ने। सी आर दास ने। स्वतंत्रता पूर्व भारत में किसने केंद्रीय विधानसभा से स्वराज दल का समर्थन किया? एम ए जिन्ना ने। स्वराज पार्टी से संबंधित एम आर जयकर हैं। भारत में साइमन कमीशन के बहिष्कार के मुख्य कारण थे कि जो सभी के सभी सदस्य थे वो अंग्रेज थे, एक भी इंडियन नहीं था।
किसके सुझावों पर भारतीयों को साइमन कमीशन से बाहर रखा गया? Lord Irwin. Simon commission Bharat किस वर्ष आया था? वर्ष 1928 में। सर्वप्रथम भारत के लिए औपनिवेशिक स्वराज्य की मांग, औपनिवेशिक स्वराज्य की जो मांग की थी वो सर तेज बहादुर सप्रू और जयकर ने। साइमन गो बैक का नारा किसने दिया था? यूसुफ मेहर अली ने। साइमन गो बैक का नारा का जो निर्माण है, कंपोज जो किया गया था यूसुफ अली मेहर के द्वारा। फरवरी 1928 में आयोजित सर्वदलीय सम्मेलन के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर यम अंसारी। आगे बढ़ते हैं, अगला है विधायी संशोधन तथा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से संबंधित तथ्य। वह अधिनियम जिसके द्वारा अंग्रेजों ने अखिल भारतीय संघ को प्रस्तावित किया था वो भारत सरकार अधिनियम 1935 है। 1935 की अधिनियम के बारे में कहा था, एक कार जिसमें ब्रेक तो है पर इंजन नहीं है, तो जवाहरलाल नेहरू ने कहा। एक संघीय व्यवस्था और केंद्र में द्वैध शासन, केंद्र में द्वैध शासन भारत में लागू किया गया तो भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा। तो आप पॉलिटी में भी पढ़ते हो कि राज्यों में द्वैध शासन 1919 के तहत लागू हुआ, उसके बाद 1935 का अधिनियम आता है तो केंद्र राज्यों में द्वैध शासन को समाप्त कर केंद्र में द्वैध शासन अप्लाई हो जाता है 1935 के तहत। भारत सरकार अधिनियम 1935 को गुलामी का अधिकार पत्र कहा था, तो यह जवाहरलाल नेहरू का है कथन। वह अधिनियम जिसके द्वारा भारत में संघीय न्यायालय की स्थापना की गई थी तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के तहत संघीय न्यायालय की बात की गई। वह अधिनियम जिसके फलस्वरूप बर्मा भारत से अलग हुआ था वह भारत सरकार अधिनियम 1935 द्वारा। भारतीय शासन अधिनियम 1935 के द्वारा स्थापित संघ में अवशिष्ट शक्तियां जो दी गई हैं वह गवर्नर जनरल को। भारत के संविधान में केंद्र और राज्यों के बीच किया गया शक्तियों का जो विभाजन है वह भारत सरकार अधिनियम 1935 योजना पर आधारित है। प्रांतीय सरकारों का जो गठन है, प्रांतीय सरकारों का गठन किस अधिनियम के तहत किया जाता आ, किया गया है तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के द्वारा। भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन का पांचवा टॉपिक, अंतिम टॉपिक, that is Bharat छोड़ो आंदोलन, आज़ाद हिंद फौज तथा नेताजी सुभाष चंद्र बोस से संबंधित प्रश्न। जिस वर्ष Cripps mission Cripps mission Bharat में आया वह था वर्ष 1942। तो क्रिप्स मिशन भारत कब आया? 1942 में। भारत छोड़ो आंदोलन प्रारंभ हुआ 9 अगस्त 1942 बम्बई में। किस वर्ष में, किस वर्ष बंगाल के मिदनापुर जिले में जातीय सरकार की स्थापना हुई थी? मिदनापुर जिले में जातीय सरकार 1942। हम भारत को या तो आज़ाद कराएंगे अथवा आज़ादी के प्रयास में दिवंगत होंगे, यह कथन किससे जुड़ा है? तो भारत छोड़ो आंदोलन से। आज़ादी लगभग हमारी पहुंच में है, हम इसे कसकर पकड़ लेना है, हमें इसे कसकर पकड़ लेना है, यह किसने कहा था? महात्मा गांधी ने।
जब भारतीय जब भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने भारत छोड़ो प्रस्ताव पर पारित किया, उस समय कांग्रेस का अध्यक्ष कौन था? मौलाना अबुल कलाम आज़ाद। 8 अगस्त 1942 को कांग्रेस ने भारत छोड़ो आंदोलन की घोषणा की बंबई से, शुरुआत 9 अगस्त। भारत छोड़ो आंदोलन के संदर्भ में महात्मा गांधी को बंदी जो बनाया गया वह बंबई में। उत्तर प्रदेश का वह जनपद जिसमें भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान समांतर सरकार, अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो समांतर की सरकार की जो स्थापना है वह बलिया में की गई। भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान जेल से फरार होकर भूमिगत गतिविधियों को संगठित जो किया था वह जयप्रकाश नारायण ने किया था। यहाँ यानी भारत में एक क्रांति होने जा रही है और हमें जल्दी से चले जाना चाहिए, यह किसने कहा था? सर स्टैफोर्ड क्रिप्स ने कहा था। अमेरिकी पत्रकार जो महात्मा गांधी के भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान उनके साथ था वह था लुई फिशर। तो भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के साथ अमेरिकी पत्रकार कौन था? तो नाम याद रखिए लुई फिशर। वह आंदोलन जिसमें महिलाओं की भागीदारी सर्वाधिक मानी जाती है वह आंदोलन है भारत छोड़ो आंदोलन। करो या मरो का जो आह्वान है, नारा था, वह भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान दिया गया नारा है। I N A I N A के अधिकारियों पर मुकदमा जो चलाया गया था वह लाल किला दिल्ली में। गांधी जी को सर्वप्रथम राष्ट्रपिता कहकर संबोधित किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने। आज़ाद हिंद फौज का मनाया गया था तो आज़ाद हिंद फौज दिवस 12 नवंबर 1945 को। सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर में स्वाधीन भारत की सरकार गठित की 21 अक्टूबर उन्नीस को। सुभाष चंद्र बोस को देश नायक किसने कहा? रविंद्रनाथ टैगोर ने। आज़ाद हिंद फौज का वह सैनिक जिसको सात वर्ष की कारावास का दंड दिया गया, राशिद अली। भारत की मुक्ति महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी, भारत की मुक्ति महात्मा गांधी के नेतृत्व में नहीं होगी, यह किसने लिखा था? या लिखे थे सुभाष चंद्र बोस ने। नेताजी सुभाष चंद्र बोस का जन्म जिस नगर में हुआ था वह नगर था कटक। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा, सुभाष चंद्र बोस ने कहा। वह भारतीय क्रांतिकारी जिसने सुभाष चंद्र बोस को इंडियन नेशनल आर्मी के गठन में सक्रिय सहयोग दिया था वो थे रास बिहारी बोस। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस ने। आइए कुछ और महत्वपूर्ण तथ्यों को भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन से संबंधित देखते हैं, उसके बाद कंप्लीट करते हैं पूरा। तो महत्वपूर्ण आंदोलन घटनाएं हैं। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना अठारह सौ पचासी ईस्वी में होती है, दिसंबर में 28। बंग भंग आंदोलन जिसको स्वदेशी आंदोलन तो 1905 का है। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में होती है।
और आगा खां एवं सलीम उल्ला खां ढाका में इसकी स्थापना की जाती इनके द्वारा। बंगाल विभाजन के विरुद्ध बंग भंग आंदोलन, स्वदेशी आंदोलन होता 1905 में। बंगाल विभाजन पढ़ के आ रहे उन्नीस सौ पाँच में होता है 16 अक्टूबर को। ए होम के द्वारा मुंबई में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हुई। कांग्रेस का जो विभाजन होता है 1907 में नरम एवं गर्म दल में विभाजित हो जाता है सूरत अधिवेशन में। Home rule league, home rule आंदोलन 1916 तिलक एवं एनी बेसेंट संबंधित होंगे। लखनऊ पैक्ट कब का है? तो दिसंबर 1916 में होता है और कांग्रेस तथा मुस्लिम लीग के बीच यहाँ पर समझौता होता है। मांटेग्यू घोषणा जो होती है 20 अगस्त 1917 को और भारत मंत्री लॉर्ड मांटेग्यू की घोषणा। रोलट एक्ट कब का है? 19 मार्च 1919 का, जिसको कि काला कानून, जिसके अंतर्गत किसी भी व्यक्ति को संदेह के आधार पर गिरफ्तार किया जा सकता था, बिना दलील बिना अपील, काला कानून। जलियांवाला बाग हत्याकांड नरसंहार जो होता है वह तेरह अप्रैल 1919 को जनरल डायर अमृतसर इनके द्वारा जो है ऑर्डर होता है, जनरल डायर, तभी लोग बोलते हैं कि भाई डायर जनरल। खिलाफत आंदोलन 1919 का है, शौकत अली और मोहम्मद अली। हंटर कमेटी की जो रिपोर्ट प्रकाशित होती है 28 मई 1920 को, जलियांवाला बाग से संबंधित कमेटी है हंटर कमेटी। कांग्रेस का नागपुर अधिवेशन दिसंबर 1920 का होता है और इस अधिवेशन में असहयोग आंदोलन का प्रस्ताव पारित किया जाता है, नागपुर अधिवेशन 1920 दिसंबर। उसके बाद घटना घटती असहयोग आंदोलन प्रारंभ होता है एक अगस्त 1920 में महात्मा गांधी के द्वारा। चौरी चौरा कांड होता है, चौरी चौरा जो घटना है गोरखपुर उत्तर प्रदेश, तो ये 4 फरवरी 1922 डेट है। गोरखपुर जिले उत्तर प्रदेश की घटना के बाद असहयोग आंदोलन जो है वो स्थगित कर दिया जाता है। सरोज पा, स्वराज पार्टी का जो गठन है, स्थापना जो होती है एक जनवरी 1923 को, और मोतीलाल नेहरू एवं चितरंजन दास द्वारा जो है इसकी स्थापना की जाती है। हिंदुस्तान रिपब्लिक एसोसिएशन की स्थापना अक्टूबर 1924 में होती है, सचिंद्रनाथ सान्याल के द्वारा कानपुर में। साइमन कमीशन की नियुक्ति 8 नवंबर 1927 को होती है। जो सर जॉन साइमन होते हैं इसकी अध्यक्ष अध्यक्ष होते हैं और सात सदस्यीय आयोग का गठन करते हैं। साइमन कमीशन जो भारत कब आता अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है, तो कमीशन भारत जो पहुंचता है साइमन वह 1928 3 फरवरी को, जिसमें भारत में लाला लाजपत राय के नेतृत्व में विरोधी और उन पर लाठी प्रहार होता है। नेहरू रिपोर्ट कब आई है? 19 अगस्त 1928 की है, पंडित मोतीलाल नेहरू द्वारा अध्यक्ष होते हैं। बारदौली सत्याग्रह, बारदौली सत्याग्रह 1928 का है अक्टूबर, और गुजरात के किसानों का लगान के विरोध में सरदार वल्लभ भाई के नेतृत्व में आंदोलन होता है बारदौली सत्याग्रह।
लाहौर षड्यंत्र केस कब का है? तो आठ अप्रैल उन्नीस सौ उनतीस का है। भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त द्वारा विदेश ब्रिटिश असेंबली में बम फेंकना जाता है। कांग्रेस का लाहौर अधिवेशन दिसंबर उन्नीस सौ उनतीस का है। महत्वपूर्ण इसलिए है क्योंकि पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव इसी अधिवेशन में रखा गया था। स्वाधीनता दिवस की घोषणा कब होती है? तो 2 जनवरी 1930 को 26 जनवरी का स्वाधीनता दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की जाती है। दांडी मार्च 12 अप्रैल 12 मार्च, दांडी मार्च की बात की गई है 12 मार्च 1930 से लेकर के 5 अप्रैल तक 1930 तक होता है और 6 मार्च को जो है नमक सत्याग्रह की स्टार्टिंग हो जाती है। तो महात्मा गांधी के द्वारा साबरमती आश्रम से दांडी जाकर नमक बनाकर काम, नमक कानून का उल्लंघन करना होता है और ये लेखपाल में भी पूछा गया प्रश्न है। सविनय अवज्ञा आंदोलन तो छः अप्रैल उन्नीस सौ तीस को शुरुआत होती है सविनय अवज्ञा आंदोलन की। प्रथम गोलमेज सम्मेलन 12 नवंबर 1930 का है। प्रथम, इसके जो प्रधानमंत्री मैकडोनाल्ड की अध्यक्षता में लंदन में आयोजित होता है प्रथम गोलमेज सम्मेलन। गांधी इरविन पैक्ट होता है 5 मार्च 1931 में गांधी और वायसराय इरविन के मध्य संपन्न तथा सविनय अवज्ञा आंदोलन स्थगित करने की घोषणा होती है। द्वितीय जो गोलमेज सम्मेलन होता है वह सात सितंबर को होता है। गांधी जी ने सम्मेलन में भाग लिया, तो दूसरा ही सम्मेलन रहा जिसमें गांधी जी ने भाग लिया था। इसके बाद कम्युनल अवार्ड सांप्रदायिक पंचायत है सोलह अगस्त 1932 का। मैकडोनाल्ड द्वारा पृथक प्रतिनिधित्व का प्रदान किया जाता है इसमें। पूना पैक्ट कब का है? तो 24 सितंबर 1932 का है पूना पैक्ट और यह होता है यरवदा सेंट्रल जेल में गांधी जी जहाँ होते हैं। तो गांधी और अंबेडकर के बीच एक समझौता होता है जिसमें, जिसके सांप्रदायिक पंचायत में दलितों के लिए प्रांतीय विधानसभा में पृथक निर्वाचन मंडल, प्रथम निर्वाचक प्रणाली को जो है समाप्त कर उनके लिए इकहत्तर के बदले एक सौ अड़तालीस स्थान सुरक्षित किए गए। तृतीय गोलमेज सम्मेलन होता है सत्रह नवंबर 1932 को, इसमें कांग्रेस ने भाग नहीं लिया। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन, कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी का गठन होता है मई 1934 में जयप्रकाश नारायण, मीनू मसानी और एम एस एस एम जोशी द्वारा। फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन किसने किया था? सुभाष चंद्र बोस ने एक मई उन्नीस सौ उनतालीस को, वही जब इस्तीफा दे के चले जाते हैं, है ना, त्रिपुरा अधिवेशन से। मुक्ति दिवस 22 दिसंबर उन्नीस सौ उनतालीस से मुस्लिम लीग के द्वारा कांग्रेस मंत्रिमंडलों के त्यागपत्र पर मनाया गया। पाकिस्तान की मांग होती है 24 मार्च 1940 को मुस्लिम लीग के लाहौर अधिवेशन में। अगस्त प्रस्ताव जो है 8 अगस्त 1940 का है, वायसराय लिनलिथगो जो है संबंधित होंगे अगस्त प्रस्ताव से। क्रिप्स मिशन का प्रस्ताव जो होता है स्टीफर्ड क्रिप्स द्वारा 8 मार्च, ये मार्च 42 का है। तो क्रिप्स मिशन ईयर याद रखो आप।
भारत छोड़ो प्रस्ताव 8 अगस्त 1942 को महात्मा गांधी, यानी भारत छोड़ो आंदोलन, और 9 अगस्त को ये शुरुआत हो जाती है। शिमला सम्मेलन है 25 जून 1945 का, जिसमें सभी राजनीतिक दलों का सम्मेलन है। नौसेना का विद्रोह 18 फरवरी उन्नीस सौ छियालीस मुंबई, आईएनएस तलवार की सैनिकों द्वारा। प्रधानमंत्री एटली की घोषणा 20 फरवरी 1946 को भारत को स्वतंत्र करने का आश्वासन दिया गया। उसके बाद कैबिनेट मिशन का आगमन होता है 24 मार्च 1946 को। कैबिनेट मिशन कब आया? 1946 24 मार्च, जिसमें ब्रिटिश मंत्रिमंडल के तीन सदस्यों Pethick Lawrence, sir Stafford Cripps, Hume, A B Alexander Bharat का आगमन कैबिनेट मिशन योजना का प्रकाशन 16 मई उन्नीस सौ छियालीस को हुआ। इसके बाद प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस होता है 16 अगस्त 1946 को मुस्लिम लीग द्वारा। अंतरिम सरकार का गठन 2 सितंबर 1946 को कर दिया जाता है। अंतरिम सरकार का गठन प्रधानमंत्री नेहरू बनते हैं। माउंटबेटन योजना 3 जून उन्नीस सौ सैंतालीस की है। वायसराय माउंटबेटन ने भारत विभाजन की योजना रखी। स्वतंत्रता की जो प्राप्ति है 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को हो जाती है भारत स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा। तो भारत स्वतंत्रता अधिनियम द्वारा जो है ये पंद्रह सौ अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को भारत अपना आज़ाद हो जाता है। तो भारतीय गणतंत्र की स्थापना हो जाती है 26 जनवरी 1950 को। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो है प्रथम राष्ट्रपति बनते हैं। भूदान आंदोलन होता है अट्ठारह अप्रैल उन्नीस अट्ठारह अप्रैल उन्नीस सौ इक्यावन को और इसकी शुरुआत पोचमपल्ली, नलगोंडा, तेलंगाना में विनोबा भावे। तो भूदान आंदोलन संबंधित विनोबा भावे। रामचंद्र रेड्डी भी सबसे पहले इसी में भूमि में जो है वो दान दी थी, ठीक है। रामचंद्र रेड्डी, तो विनोबा भावे द्वारा भूदान आंदोलन शुरुआत किया गया और रामचंद्र रेड्डी जो है सबसे पहले इन्होंने भूमि जो है दान दी। तो इसी तरह अपना देश पूरा आज़ाद हो गया और भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन दोस्त कंप्लीट हो गया। तो जिसने घटना चक्र का जो अड़तालीस हल प्रश्न पत्र कवर कर लिया अच्छे से, उसने भी जो है मान के चलिए कि हिस्ट्री में लगभग छः से सात क्वेश्चन करके आएगा एग्जाम में। और इसको यदि आपने कवर कर लिया हो दोस्त तो पूरा का पूरा दस में दस लेकर के आएंगे। वीडियो को लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। क्या और भी सब्जेक्ट का आप जो है पेट बूस्टर रिवीजन करना चाहते हैं तो आप कमेंट करके जरूर बताइएगा। Thanks for watching.